अस्सलाम वालेकुम, आपके अपने चैनल kahaniinn में आप सबको खुश आमदीद। लिसनर्स, आज मैं एक Complete Novel के साथ हाजिर खिदमत हूँ जिसका नाम है Rah e Yar। इसकी राइटर हैं Sumaira Hameed। चलिए चलते हैं नॉवेल की जानिब। जिंदगी उस वक्त हकीकी सानहे और दुख से आशना होती है जब दो अनमोल नेमतों, माँ और बाप में से कोई एक नेमत छिन जाती है। दुनिया का कोई कलम इस दुख को नहीं लिख सकता और दुनिया का कोई फलसफा इसे कम नहीं कर सकता। ज़ैनब अब्दुल कलाम के साथ आठ माह पहले वो बस में बैठी तो ला ताल्लुक और अजीब नजरों से आसपास देखा। उसका ख्याल था बाहर की दुनिया में भी सब कुछ तबाह हो चुका होगा, लेकिन बाहर जिंदगी रवां दवां थी। दुनिया हासिल और ला हासिल के आगे पीछे सरगर्दां थी। वो बस से उतरी तो कुछ नफरत सी लिए सड़क को घूर रही थी। सड़क पर अभी इतना रश नहीं था। रात उसने सोचा था कि वो दो ढाई घंटे पहले ऑफिस जाएगी। उसे तेज चलना था और वो बहुत सुस्त रवि से कदम उठा रही थी। उसे जल्दी ऑफिस जाना था और वो देर किए जा रही थी। जॉब करते उसे चार माह हो चुके थे। आठ माह पहले उसने कॉलेज छोड़ दिया था। हंसना भी और भी बहुत कुछ। वो केबिन में आई और कंप्यूटर ऑन किया। चंद जानने वालों की दौड़ धूप से उसे ये जॉब मिली थी, डेटा एंट्री की। एक तरफ रखी फाइल उठाई। उसका कल का काम था जो उसे आज का काम मिलने से पहले पहले हर सूरत करना था। उसने एक फाइल खोलकर उस पर पेपर वेट रखा और ठीक आठ माह पहले जनाब अब्दुल कलाम साहब मोटरसाइकिल के एक्सीडेंट में सड़क पर ही दम तोड़ गए। जीटी रोड की अंधी ट्रैफिक में उन पर हैवी ट्रॉलर चढ़ गया। उनकी आंतें सड़क पर फैल गईं। ज़ैनब के बाबा खून समेत सड़क पर बिखर गए। हाथ कहाँ, पैर कहाँ, कितना समेटा लोगों ने। ज़ैनब को फाइल पर लिखे अल्फाज नजर नहीं आ रहे थे। उसे हर रोज सुबह सुबह सब याद आने लगता और अल्फाज गड़बड़ा जाते। उसे उन पर उंगली रख कर याद करना पड़ता कि ये कौन सा लफ्ज है। जिन जिन दोस्त अहबाब ने जाए वकुआ का जायजा लिया था वो वो कई रातों तक सो नहीं सके थे, तो ज़ैनब को नींद कैसे आ जाती और फिर नींद से क्यों कर जागना चाहती। ऑफिस में आमदरफ्त होने लगी। आपा की शादी तय थी। बाबा ने सिर्फ एक बेटी की शादी ही की थी और चंद महीनों बाद वो वही उसे कॉलेज छोड़ते थे। वो ना रहे तो उसने कॉलेज ही छोड़ दिया। कैसे न छोड़ती? इतने लायक बाबा की बेइंतहा नालायक बेटी ने एक ही काम वक्त पर और ढंग से किया। दो घंटों में उसने चंद लाइनें ही टाइप की।
उफ, उसकी नालायकी। वैसे उसकी रफ्तार अच्छी थी, लेकिन दिन के आगाज पर दिमाग की रफ्तार तेज हो जाती और उंगलियां साकित हो जाती। वो एक लाइन टाइप करती और कई लम्हे टिकटिकी बांधे गौर से पढ़ती रहती पढ़ती रहती। जल्दी पढ़ा ही ना जाता, अल्फाज पहचान में ही ना आते। सर जब्बार का कहना था कि वो बहुत गलतियां करती है। वो हर बार सोचती अब गलती नहीं करेगी और टिकटिकी बांधे अपने टाइप की अल्फाज को देखती रहती कि अपनी गलतियां पकड़ ले। फिर भी गलतियां सर जब्बार ही पकड़ते। दो और फाइलें उसकी टेबल पर आ चुकी थीं। उसने जल्दी जल्दी उंगलियां चलानी शुरू की। उसकी सहेलियां पूछती, वो कॉलेज क्यों नहीं आती? सब्र करो और कॉलेज आओ। उसने सब्र कर लिया और ऑफिस आ गई। दोनों मामू अपने अपने खानदान वाले थे, अच्छे थे, चंद हजार हर माह दे जाते थे। हालात एकदम से बदल गए। रात वो अपनी डायरी में फैज की चंद गजलें लिख कर सोई थी और चुपके से बाबा को अकेले देखकर बता दिया था कि जैसे भी हो उसे अलहमरा में होने वाले छोटे से कॉन्सर्ट का पास और नया सूट ला दें। बाबा ने उसे घूर कर देखा और कहा कि वो आंखें बंद करके सोने की कोशिश करे, वरना जागते में उनका थप्पड़ उसे ज्यादा तकलीफ देगा। उसने दोनों आंखें बंद कर ली और कहा, मार लें, मार लें, फिर मत कहिएगा कि मैं आपकी बेटी हूँ, आपका भालू हूँ, आपकी शकरकंदी हूँ, तिलों वाला नान हूँ, निहारी हूँ। उन्होंने सर पकड़ लिया। खीर अब मुझे खानी नहीं और अरसा हुआ निकाह के छुआरे भी नहीं मिले। फिर क्यों आ जाते हैं छुट्टी वाले दिन? ले ज़ैनब, ये सर तेरा हुआ, जैसे मर्जी तेल डाल। फिर नहीं कहते सो जाओ, आंखें बंद कर लो। अब के आऊं तो याद से याद करवा देना। ज़ैनब, आप ठीक हैं? सर जब्बार उसके केबिन में खड़े थे। उसने सर उठाया तो देखा दो चार और उसके केबिन में झांक रहे थे। न जाने क्या तमाशा हुआ था। ये फाइल देने आया था, इसका काम पहले कर दें, फिर ये फाइल दे दीजिएगा, उन्होंने नरमी से कहा और जाते जाते उसके सर पर शफकत से हाथ फेरा। जी जरूर। उसने फाइल खोली मगर जरूर जरूर, मैं याद करवा दूंगी जब आप आएंगे। हाय मेरा सर ज़ैनब, कुछ करो इसका। हाय मेरा बच्चा ज़ैनब। सड़क पर पाश पाश होने से पहले उन्होंने सोचा होगा, मेरा बच्चा ज़ैनब। वो जो चंद लाख का कर्जा लिया था वो जान को आ गया था। कंपनी दिवालिया हो रही थी और उसे हर वर्कर को दिया गया कर्ज जल्द अज जल्द वापस चाहिए था। कंपनी की तरफ से दिए गए रियायती छह माह कब के खत्म हो चुके थे। फाइलें उठाकर वो केबिन से बाहर निकली। उसे सर जब्बार के ऑफिस तक जाना था। वो दो एक बार उनके ऑफिस जा चुकी थी। दो मसले थे। एक तो ऑफिस बहुत बड़ा था, दूसरा ज़ैनब का दिमाग बहुत छोटा हो चुका था। वो एक ही कमरे में दो बार घुसती और कहती कि वो दो अलग अलग कमरे देख कर आ चुकी है।
उसका जूता नहीं मिल रहा, क्योंकि वो वही जूता ढूंढ रही होती जो उसने पहना होता। फिलहाल दिमाग उसका साथ नहीं दे रहा था। वो एक बार इधर उधर घूम कर देख चुकी थी। वो हर बार ही किसी न किसी से ऑफिस का पूछती थी और अब ये उससे मुताल्लिक लतीफा बन चुका था। उसके कुलीग अक्सर मजाकन ऑफिस टाइम खत्म होने पर उसके केबिन के पास आते और बैरूनी दरवाजे की तरफ इशारा करके बताते कि वो है बाहर जाने का रास्ता और उसे वहां से जाना है। कंपनी के मालिक यूरोपियन तालीमी इदारों से फारिगुल तहसील थे, इसलिए ऑफिस में चपरासी नाम की चीज नहीं थी। सबको अपने काम खुद ही करने होते थे। उसे याद आया कि सर जब्बार का ऑफिस फर्स्ट फ्लोर पर है। बहुत अच्छे थे सर जब्बार, हमेशा खुद ही उसके पास आते थे फाइलें लेने और देने। आज उसने सोचा खुद ही दे आए। वो लिफ्ट से बाहर निकली तो फर्स्ट फ्लोर बिल्कुल खाली था। नजर आने वाले पहले ऑफिस के दरवाजे पर दस्तक दी। इजाजत मिलने पर उसने दरवाजा खोला। सॉरी, मैं समझी सर जब्बार का ऑफिस है। वो लोगों के अपनी तरफ सवालिया नजरों से देखने पर परेशान हो गई। किस डिपार्टमेंट की बात कर रही हैं? डेटा सेविंग डिपार्टमेंट से। क्या? एक ने कुर्सी और गर्दन घुमाकर उसकी तरफ देखा। बाबा, मैं रो दूंगी। रो रो, रोना अच्छा होता है। वो खड़ी रही, रोई नहीं। आपको अपने ही डिपार्टमेंट के हेड का ऑफिस नहीं मालूम? कितना वक्त हो गया है आपको जॉब करते हुए? बल्कि दरअसल मुझे ये पूछना चाहिए कि आप जैसे वर्कर्स कब तक इस कंपनी को दिवालिया कर देंगे? मुझे बाबा, मैं रो दूंगी। उसे याद ही नहीं आया। वो भागती हुई लिफ्ट से नीचे आई और केबिन में बैठकर अपने घूमते सर को काबू में करने की कोशिश करने लगी। चंद मिनटों बाद सर जब्बार उसके केबिन में थे। वो उसे देर तक तास्सुब से देखते रहे। उन्होंने सख्ती से ताकीद की है कि मैं ऐसे वर्कर्स को फौरन से पहले फारिग कर दूं जिन्हें यही मालूम नहीं है कि उसके डिपार्टमेंट के हेड का ऑफिस कहाँ है। ऐसे लोग क्या काम करेंगे? मैं माफी चाहती हूँ। वो खड़ी हो गई। ज़ैनब, इस पूरे ऑफिस में सिर्फ तुम ही हो जिसका सबसे आसान काम है। आधे से ज्यादा तुम्हारा काम मैं करता हूँ और फिर भी तुम ध्यान से काम नहीं करती। इस सारे ऑफिस में सिर्फ उसी का बाप सड़क पर लम्हा भर में बिखर कर मर गया था। हत्ता के सफाई का अमला भी तुमसे ज्यादा तवज्जो से काम करता है। मैं तुम्हें कवर करते करते थक चुका हूँ। चंद माह में ही तुमने मुझे थका दिया है। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। बार बार शर्मिंदा होने से बेहतर है कि तुम मेहनत से काम करो। मैं अब ध्यान से काम करूंगी। आज ऑफिस से काम किए बगैर नहीं जाऊंगी।
अगर तुम उससे एक सवाल और कर लेते तो वो यहीं रोना शुरू कर देती। मैं होता तो ज़रूर अगला सवाल करता। ये बात कहने वाला रेयान था और सवाल पूछने वाला आसिल, जो बड़ी कुर्सी पर बैठा था। इस कंपनी के छह मालिकों में से एक। आसिल ने जैसे सुना ही नहीं। आजकल वो बहुत गुस्से में रहता था। कॉलेज से यूनिवर्सिटी तक एक लड़की फारिहा उसके साथ रही। दोनों ने चुपके से दरियाए टेम्स के किनारे मंगनी भी कर ली। दोस्तों को पार्टी भी दे दी। हँसते खेलते दिन गुजरने लगे। एक और लड़के का फारिहा की तरफ़ झुकाव था। जब कभी, बल्कि अक्सर ही, आसिल वक्त पर डिनर, लंच या किसी पार्टी में नहीं पहुँच पाता तो फारिहा गुस्से में उसी लड़के मार्शल के साथ चली जाती। एक बार आसिल ने न्यू ईयर की सेलिब्रेशन मिस कर दी। फारिहा इंतज़ाम किए बैठी थी। इत्तेफाक से ठीक उसी दिन उसकी फैमिली के सभी लोग खास उसे सरप्राइज़ देने के लिए उसके घर इकट्ठे हो गए। वो बुरी तरह फंस गया और फारिहा को समझाना चाहा, लेकिन उसने अपने जुनूनी गुस्से के हाथों अजीब ही काम किया। उसने अगले ही दिन मार्शल से रजिस्टर्ड मैरिज कर ली। उसकी फैमिली फारिहा को जानती थी, लेकिन ताल्लुक की गहराई बताने के लिए उसे वक्त चाहिए था, लेकिन बात बुरी तरह से बिगड़ गई। फारिहा ने आसिल को सजा देने के लिए बाकायदा मार्शल के साथ रहना शुरू कर दिया। पहले आसिल को लगा वो सिर्फ़ मज़ाक कर रही है। उसके दोस्तों ने बताया कि उस रात वो होटल को आग लगा देने के दर पे थी। अपनी आखिरी मुलाकात में फारिहा ने आसिल को हर वो dinner, lunch, party, picnic event गिनवाया, जिस पर वो कभी वक्त पर या सिरे से आया ही नहीं था। उसने इतने सालों के वो दिन भी गिनवाए जिनमें उसने कभी खुद से फ़ोन नहीं किया था। वो कहाँ है, कैसी है, तक नहीं पूछा था। उसके पास शिकायत के नाम पर बहुत कुछ था और आसिल के पास उसे बताने के लिए सिर्फ़ मोहब्बत ही थी, जिस पर उसे यकीन ही नहीं आ रहा था। उसका कहना था कि चाहे ज़मीन ही क्यों ना फट पड़ती, उसे हर सूरत उसके पास आना चाहिए था। गलती आसिल की भी थी, उसने मान लिया। उसने कहा कि वो अपनी फैमिली को बता देता और नहीं तो जाकर उसे होटल से ले आता। जो हुआ बहुत बुरा हुआ उसके साथ। वो अपनी तालीम अधूरी छोड़कर वापस पाकिस्तान आ गया। चंद साल गुजरे उसे मालूम होता रहा कि फारिहा जो गलती कर बैठी है, उसे बुरी तरह निभा रही है। एक बार माँ बनते बनते रह गई। मार्शल उससे बेहद मोहब्बत करता था। वो एक अच्छा इंसान था और वो अच्छा इंसान फारिहा के जुनूनी गुस्से और दौरों से जो उसे आसिल के नाम पर पड़ते थे, तंग आ गया था और इसी डिप्रेशन ने मार्शल की जान ले ली। मार्शल के घर वालों ने फारिहा पर कत्ल का इल्ज़ाम लगाकर मुकदमा कर दिया।
आसिल पहली फुर्सत में फारिहा के पास मौजूद था। दोनों में मौजूद मोहब्बत फूट कर बाहर आ निकली। फारिहा ने अपनी अना और गुस्से को सुला दिया। आसिल सब कुछ भूल गया। अब वो उसे अपने साथ लाना चाहता था, लेकिन मुकदमे की वजह से फारिहा मुल्क नहीं छोड़ सकती थी। कोर्ट की एक समात के दौरान जब आसिल का नाम भी लिया गया तो आसिल को वापस आना पड़ा। ये आधी कहानी है। इस कहानी का दूसरा और अहम हिस्सा मॉम जी हैं। ये आसिल के डैड अरसलान अहमद की पहली बीवी हैं, जिन्होंने अपने शौहर की दूसरी बीवी से औलाद को अपनी औलाद समझा। उन्हें जिगर का सरतान हो चुका है और दुनिया के हर बड़े डॉक्टर के मुताबिक उनके पास सिर्फ़ चंद माह हैं। वो साठ साल मॉम जी हैं। शादी के बारह साल बाद तक जब वो बे औलाद ही रही तो उन्होंने अपने शौहर को बखुशी शादी की इजाज़त दे दी, बल्कि उनकी शादी में पेश पेश रही। इस घर में उनका वो मुकाम है जो अरसलान अहमद का अपना भी नहीं। ये मुकाम रोब या बड़ाई का नहीं, बल्कि मोहब्बत का है। उनकी बेतहाशा मोहब्बत और अपनाइत के आगे सब बेबस हो जाते हैं। उन सब में आसिल भी शामिल है। यही मॉम जी आसिल को सरप्राइज़ देने के लिए नए साल पर बाकी सबको साथ लेकर उसके पास पहुँची थीं। ऐसा नहीं था कि वो हुक्म या मोहब्बत जताकर सख्ती करती थीं। वो बेहद प्यारी, भोली भाली, बस प्यार करने वाली थीं। कंपनी की एक मालिक वो भी थीं। बीमारी की ऐसी नौयत ज़ाहिर होने पर उन्होंने फ़ौरन अपनी मिल्कियत आसिल और दोनों दूसरे बच्चों के नाम कर दी। आसिल से छोटी समरा की शादी करवा दी। शादी आसिल की भी होना थी, लेकिन आसिल ने कुछ वक्त मांग लिया। एनसीए कॉलेज में पहले साल की समरा ने मॉम जी के फौरी कहने पर झट शादी करवा ली। शादी समरा की पसंद से ही हुई थी, पर जरा वक्त से पहले और जल्दी में हुई थी। आसिल से भी कहा गया कि अपनी पसंद बता दो, मगर उसकी पसंद तो कोर्ट के चक्कर काट रही थी। अरसलान अहमद ज़्यादा दुखी थे। वो चाहते थे मॉम जी कम अज कम आसिल की खुशी तो देख जाएँ। फारिहा ना होती तो वो अगले ही दिन मॉम जी की पसंद की गई किसी भी लड़की से शादी कर लेता। सब दोस्त उसे तरह तरह के मशवरे देते। फारिहा का कुछ मालूम नहीं था कि वो कब कोर्ट से फारिग हो सकेगी। अगर वो आसिल से शादी कर लेती तो उस पर वकील इस्तगासा का इल्ज़ाम साबित हो जाता कि उसने अपने साबका दोस्त के साथ मिलकर मार्शल को मारा है। उसे जहनी अजियत दी, उसे जहनी मरीज़ बना दिया, उसे सदमे दे देकर मार दिया। मॉम जी रोज उसकी तरफ़ देखती, मुँह से कुछ ना कहती थी, लेकिन सब जानते थे उन्हें क्या चाहिए। आसिल की बीवी।
सब जानने से कासिर थे कि वो इतनी देर क्यों कर रहा है। अपनी पसंद बता नहीं रहा, उनकी पसंद से कर नहीं रहा। घर का माहौल वैसे ही सोगवार था, उसके लिए भी दबा दबा गुस्सा था सबके अंदर। सबसे छोटा असद सिर्फ़ सोलह साल का था, वरना शायद उसकी शादी कर दी जाती। वैसे मॉम जी ने कह दिया था कि वो उसकी मंगनी करके जाएँगी, और असद बड़ा सा मुँह खोलकर कहता, क्यों नहीं क्यों नहीं? एक वही हाँ कहने में सबसे पीछे था। रेयान उसे कह रहा था कि वो मॉम जी की बताई किसी भी लड़की से शादी कर ले, बाद में उसे तलाक देकर फारिहा से शादी कर ले, वरना फारिहा से दूसरी शादी कर ले। उसके डैड ने भी तो दो की थी। घर आया तो मॉम जी समरा की बताई एक फैमिली से मिलने गई हुई थी। वो समझ गया कि अब कुछ नहीं हो सकता। पहली बार वो फारिहा के शादी करने पर रोया था। आज अपनी शादी होने पर रोने वाला था। फारिहा से मुताल्लिक कहानी इतनी उलझी हुई थी कि वो मॉम जी को क्या बताता। वो इंतज़ार कर सकता था, लेकिन मॉम जी गाड़ी निकाल कर वो शहर से बाहर आ गया। पक्की सड़क से कच्ची सड़क और फिर दूर अंदर मैदान में गाड़ी खड़ी करके वो गाड़ी से बाहर निकल आया। फारिहा ने उसका यकीन नहीं किया था कि वो उससे मोहब्बत करता है। उसे वाकई हर बार उसकी सालगिरह भूल जाती, डिनर के लिए कहकर भूल जाता। उसे अपनी तालीम की भी फ़िक्र थी, यूनिवर्सिटी की दूसरी लड़कियों की भी फ़िक्र थी। कभी कभी वो नज़र बचाकर एक आध को डेट पर ले जाता। कई बार फारिहा ने उसे पकड़ा, हर बार उसे माफ़ किया। उसे ये सब मज़ाक लगता था, वादा किया और भूल गए। थ्रिल लगता। इसी थ्रिल की वजह से उसे सजा देने के लिए फारिहा ने शादी कर ली तो उसे मालूम हो गया कि थ्रिल सानेहा कैसे बनता है। नज़र बचाकर डेट पर जाने वाले आसिल को बहुत बड़ा धचका लगा। तब उसे मालूम हुआ अपनी मोहब्बत किसी दूसरे के साथ बांट लेना कैसा दिल दहला देने वाला होता है। ये ख्याल कि वो मार्शल के साथ है, शायद उसकी बाहों में या उसके एक कंधे पर सर टिकाए, या एक दोस्त ने उसे जलाने के लिए फारिहा के हनीमून की तस्वीरें उसे भेज दी। उसने देख भी ली और उसी दिन उसका दिल चाहा कि अपने कमरे की खिड़की से छलांग लगा दे आठवीं मंजिल से और ज़मीन पर मुर्दा पाया जाए। जिस यूनिवर्सिटी में वो हॉट बॉय बना फिरता था, उसी यूनिवर्सिटी ने उसे मॉडर्न जोगी के रूप में देखा। जिस दिन तुम मेरे साथ बैठकर कॉफ़ी पियोगे और कॉफ़ी के मग में कॉफ़ी और कॉफ़ी पीने वाले के दिमाग में सिर्फ़ मैं होंगी, उस दिन तुम्हें मालूम हो जाएगा साथ साथ बैठने का हकीकी मतलब क्या होता है। उसने कार के चारों दरवाजे खोल दिए और तेज म्यूज़िक लगा दिया।
लड़कियां तुम्हें देखती हैं, मुझे बुरा नहीं लगता। जब तुम उनके देखने का नोटिस लेते हो तो मुझे दुख होता है। मेरे साथ होते हुए तुम्हें आसपास का होश ही कैसे रहता है? उसे ये मालूम ही नहीं हुआ कि सूरज गुरूब हो चुका है। हर चीज का पैमाना है तो मोहब्बत का क्यों नहीं? मेरे साथ तो ये ज्यादती हुई ना। मुझे आसिल की मोहब्बत पैमाने पर परखनी थी। मोहब्बत परखी गई और दोनों अलग हो गए। रियान फोन कर रहा था। उसने फोन बजने दिया। कुछ ही देर बाद मॉम जी का फोन आ गया। शायद वो उसे बताना चाहती हूँ कि लड़की कितनी प्यारी है और उन्हें किस कदर पसंद आ गई है। कितना प्यार करती हैं वो उससे। वो बहुत निकम्मा इंसान था। मोहब्बत लिए ही जाता था, देता नहीं था। उसने मॉम जी को आने का कहकर फारिहा को फोन किया। तुमने मेरे साथ ये क्यों किया? क्यों? वो चिल्लाया। दूसरी तरफ गहरे सांस के साथ खामोशी ही रही। शायद उसका भी यही सवाल था। तुमने ढंग से मोहब्बत क्यों न की? तुम्हारी जल्दबाजी मुझे ले डूबी। आंखें साफ करके वो वापसी के लिए चल पड़ा। ज़ैनब अब्दुल कलाम एक घंटे से कुर्सी पर बैठी थी। कपड़े तो तब्दील करो, अम्मा कहकर चली गईं। वो उठी और वापस आकर वैसे ही बैठ गई। सामने के कमरे में म्यूजिक सीडीज लाइन दर लाइन ऐसे ही रखी थीं। इसी तरह नॉवेल रखे थे और एक तरफ डायरी रखी थी, जिसे उसने आठ माह से हाथ नहीं लगाया था। गए सागर के दिन, जल गईं सारी धुनें। दूसरी तरफ के कमरे में दानिश और फुरकान बैठे पढ़ रहे थे। टीवी का रिमोट टीवी के ऊपर रखा था, जिस पर हर रात इतनी लड़ाई होती थी कि लगता आज तो जरूर एक आध मरेगा। सो वो अब बंद टीवी के ऊपर रखा रहता था। अब किसी ड्रामे की किस्त नहीं निकली जा रही थी, ना ही फला सीन के निकलने पर उसकी जान निकल रही थी। दानिश ने फुरकान को कोहनी मारी। दोनों ने एक दूसरे की तरफ देखा। एक उठा और टीवी ऑन कर दिया और पास ही बैठ गया। वो चौंकी और अपने कमरे में चली गई। दो मिनट बाद टीवी फिर बंद हो गया। कंपनी का आदमी अभी होकर गया है, अम्मा ने बताया था। कपड़े इस्त्री कर चुकी तो देखा इस्त्री ठंडी है। वो सर थाम कर बैठ गई। जिस वक्त वो ऑफिस में आई, सफाई हो रही थी। अमले ने उसे हैरत से देखा। आते ही उसने तेजी से काम शुरू कर दिया। कंपनी के आदमी ने कहा कि घर कंपनी को बेच दें, कंपनी अपना कर्जा लेकर बाकी उन्हें दे देगी। घर? उसके बाबा का घर? बाबा का खानदान कहाँ जाएगा? उसने डेढ़ माह पेशतर सर जब्बार को दरख्वास्त दी थी कर्जे की। उन्होंने फौरन इनकार कर दिया था। एक तो वो नई थी।
दूसरे उसे बहुत कोशिश पर हजारों का कर्ज तो मिल सकता था, लाखों का नहीं, और फिर कोई भी उसके काम से खुश नहीं था, उसे किसी भी वक्त निकाला जा सकता था। उसने सोचा, आज वो सर जब्बार को अपने काम से खुश कर देगी, उन्हें यकीन दिलाएगी कि वो हमेशा ऐसा ही अच्छा काम करेगी। उसने कल का सारा काम जल्दी जल्दी समेटा, फिर सर जब्बार के आने का इंतजार करने लगी। उनके आते ही वो उनके ऑफिस में आसानी से चली गई। उसका काम देखकर वो वाकई खुश हो गए। जैनब ने झट अपनी दरख्वास्त उनके आगे की, जबान से अलग इल्तिजा की कि वो उसके लिए कुछ करें। वो उसे देख कर रह गए। उसकी गीली आंखों पर उन्हें बड़ा तरस आया, हर वक्त गीली ही रहती थीं। वो फिर इनकार करना चाहते थे, लेकिन फिर उन्होंने दरख्वास्त को हेड ऑफिस देने का वादा कर लिया। मुझे एक फीसद भी उम्मीद नहीं है जैनब, उसने सर हिला दिया और केबिन में बैठकर सौ फीसद के लिए दुआ करने लगी। अम्मा ने कहा, ठीक है, घर बेच देते हैं, किराए पर रह लेंगे, इतना कर्ज कैसे उतरेगा? घर जिसके हर दरवाजे पर अब्दुल कलाम ने हाथ से रंग किया था। बहुत पैसे मांग रहा है वो, मैं और जैनब है ना, हम मिलके कर लेंगे। बाबा ने ब्रश के छींटे मारे और उसके कपड़े। बाबा, मैं आपसे कभी नहीं बोलूंगी। ओह शुक्र खुदाया। फरीदा, मेरा बटुआ ले जाकर सामने कॉर्नर्स पर रख दो, अब कोई डर नहीं। बाबा की हंसी। पैसों की भूखी नहीं हूं मैं। फरीदा, तीन हजार निकाल लो अपने लिए, गर्म कपड़े ले आना, ऐसे ही अलग रखे थे। हाँ तो मैं पुराने धुराने कपड़ों में चली जाऊंगी शायान की सालगिरह में। दानिश, पांच सौ तुम निकाल लो, पेट्रोल का खर्चा बचा। हाँ तो बस में चली जाऊंगी। फुरकान, डेढ़ सौ तुम ले लो, आइसक्रीम खाओ। बाबा, उसने भी ब्रश से छींटे मारे और उनके कपड़े खराब कर दिए। मॉम जी ने इतने बड़े सनतकार घराने में रिश्ता देखा है, तुम्हें क्या लगता है वो लड़की मुझे दूसरी शादी करने देगी या वो मुझसे चुपचाप तलाक ले लेगी? रियान ने काफी देर तक उसकी परेशान सूरत देखी। तुम्हें किसने कहा उस घराने में रिश्ता करो? तो फिर? आसिल ने बेबसी से उसे देखा। खुद सोचो यार, दूसरी शादी वो करने नहीं देगी और अगर तुमने तलाक दी तो उसका खानदान बिना किसी वजह के तलाक लेने पर चुपचाप राजी नहीं होगा। तुम्हारे कारोबार और खानदान की साख तबाह हो जाएगी। ये सब नामुमकिन है। तुम उसके उलट करो। तुम एक गरीब घराने की लड़की आगे कर दो कि तुम इसे पसंद करते हो। जब तुम उसे तलाक दोगे तो तुम्हारे लिए कोई बड़ा मसला नहीं बनेगा। ये ठीक नहीं। आसिल परेशान हो गया। फिर जो ठीक है वो कर लो, उसने टका सा जवाब दिया। फिर उसकी शक्ल देखकर तरस आ गया।
सोच लो, कुछ बुरा भी नहीं। देखो, सिर्फ निकाह ही करना है ना, तुम उसके खानदान को हर तरह से सपोर्ट कर देना। चंद करोड़ तुम्हारे लिए मसला नहीं है, लेकिन उनके सारे मसाइल हल हो जाएंगे। तुम किसी गरीब खानदान की किस्मत बदल दोगे। क्या लोगों को तलाक नहीं होती? तुम उनके लिए मसला नहीं बनोगे, ना वो तुम्हारे लिए। तुम निकाह करो, वक्त आने पर बात खत्म। सीधी सी बात है। दरवाजे पर दस्तक हुई। सर, मैं जाती तौर पर आपसे बात करने आया हूँ। किस बारे में? चंद दिन पहले मैंने आपको एक दरख्वास्त दी थी। मिस ज़ैनब बहुत परेशान है सर, उन्हें लोन चाहिए। मिस ज़ैनब? उसे याद भी नहीं था कि किस दरख्वास्त की बात हो रही है। सर, उनके फादर की डेथ हो गई है, उनका घराना बहुत मुश्किलात का शिकार है। मैंने दरख्वास्त के बारे में क्या कहा था? आपने नो कह दिया था। जवाब अभी भी वही है, प्लीज। इशारा बाहर जाने की तरफ था। चंद घंटे बाद सर जब्बार को उनके केबिन में फोन आया कि मिस ज़ैनब को दरख्वास्त देकर ऑफिस में भेजा जाए। सर जब्बार ने ज़ैनब को अच्छी तरह समझा बुझा कर कि उसे कैसे बात करनी है कि उसे लोन मिल जाए, ऑफिस भेज दिया। उसका अपने डिपार्टमेंट के हेड के अलावा किसी और डिपार्टमेंट के बॉस के साथ कभी भी वास्ता नहीं पड़ा था, ना ही उसे मालूम था कि कौन क्या है। बॉस ने उसकी दरख्वास्त पर एक नजर डाली, चंद सवाल उसकी फैमिली के बारे में पूछे। उसने जवाब दे दिए। आप मुझे जानती हैं मैं कौन हूँ? जी, आप बॉस हैं। मेरा नाम? नाम मुझे नहीं मालूम। आसिल को हैरत हुई। वो रो देने के करीब थी, जैसे वो उसका स्कूल टीचर हो। क्या मैं आपके घर आ सकता हूँ? वो बौखला गई। मैंने सब सच बताया है, मुझे इतने ही पैसों की जरूरत है। मैं पैसों की बात नहीं कर रहा, मैं आपकी बात कर रहा हूँ। मेरी? वो छोटे बच्चों की तरह हैरान हुई। मैं अपनी मॉम जी को लेकर आपके घर आना चाहता हूँ। सारे ऑफिस वाले मिलकर भी उसे समझाते तो भी उसकी समझ में ना आता। ऑफिस का ड्राइवर आपको घर ड्रॉप कर देगा। आप ऑफिस में किसी को ये बात मत बताइएगा, बल्कि आप भूल जाइए कि आपने कभी इस ऑफिस में जॉब की है। वो भूल गई कि उसने अभी क्या सुना है। मैं आपसे लोन मांग रही हूँ, आप मुझे जॉब से निकाल रहे हैं। आसिल का मुंह बिगड़ गया। मिस ज़ैनब, मैं आपको प्रपोज कर रहा हूँ, आप जॉब की बात कर रही हैं। प्रपोज? उसने चुंदिया आंखों से सामने बैठे बॉस को देखना चाहा। वो दरवाजा खोलकर खड़ा हो गया। ड्राइवर आपका इंतजार कर रहा है। वो खड़ी नहीं हुई, गुम सूरत लिए उसे देखे गई। जॉब से निकालने का ये अंदाज नया था।
अगला दिन आ गया। अम्मा ने ऑफ़िस जाने का पूछा तो वो रो पड़ी। उन्होंने मुझे जॉब से निकाल दिया। उसने बॉस की बात पर जरा बराबर भी यकीन नहीं किया था। उसे यकीन था कि उस अमीर जादे ने अपने अंदाज में उसे ऑफ़िस से निकाल बाहर किया था। जो उसने कहा था, वो तो सोचने से रही। अम्मा ठंडी सांस लेकर रह गईं। उसने ज़िंदगी में कभी कोई काम ढंग से नहीं किया था। सिर्फ़ हर साल खरीदी जाने वाली डायरियों पर सफ़ाई से शायरी उतारी थी या बेल बूटे बनाए थे। चंद माह जॉब कर ली थी, काफ़ी था। दानिश ग्यारहवीं में था और फुरकान मैट्रिक में। दोनों एक स्टोर में शाम को सेल्समैन की नौकरी करते थे। रो रो कर उसकी आँखें सूज गईं। ऐसा क्यों हुआ अम्मा? कैसा? वो उदासी से पलटी। बाबा, मैं क्या कहूँ? वो बेबसी से उसे देख कर रह गई। उस पर ज़िंदगी के वजनी बोझ नहीं थे, सिर्फ़ बाबा के बगैर ज़िंदगी वजनी थी और बस। अम्मा ने उसे देखा, कभी यहाँ झूलती थी, कभी वहाँ। अब कैसे जामिद पुतली सी बन गई है, हाथ लगाऊँ तो ढेर हो जाए। हालात अच्छे होते तो फ़ौरन उसकी शादी कर देती। वो जानती थी कि बाप के साथ लिपट लिपट जाने वाली को ऐसा ही एक और सहारा संभाल लेगा। दिन ढला तो उनके पाँच मरले के एक मंजिला घर में पाकिस्तान में फाइबर की तीसरी बड़ी कंपनी के मालिक का खानदान मौजूद था। वर्ता हैरत में अम्मा थी तो वर्ता हैरत में वो लोग भी थे। दोनों को यकीन नहीं आ रहा था। दोनों को ही मालूम नहीं था कि ये कैसे हुआ। ड्राइंग रूम में बैठी अम्मा भी खामोश थी और उनके खानदान की तीनों खवातीन भी। उन्होंने बमुश्किल चाय के चंद घूंट भरे और चली गईं। जैनब को ये इससे बड़ा मज़ाक लगा। अम्मा खवातीन के चेहरों पर दराने वाले तासुरात नहीं भूल पा रही थीं। उसने सारी बात अम्मा को बता दी कि बॉस ने उससे क्या कहा था। दो ही दिन गुजरे तो वो तीन और एक मर्द रिश्ता मांग गए। इस बार वो जरा पुरसुकून थे। मॉम जी ने सारी बात साफ़ बयान कर दी कि कैसे वो बीमार हैं और उनके बेटे ने जैनब को पसंद कर लिया है और ना चाहते हुए भी वो इस रिश्ते पर राज़ी हैं। शादी के लिए कल का दिन भी हो सकता है। कल से भी जल्द शायद। रात गए तक वो सब इस सामान के आसपास दम साधे बैठे रहे जो उनके दो कमरों में फैला था। अम्मा ने उठकर उसका माथा चूमा। आपा आँखें साफ़ करने लगी। जैनब को मॉम जी की कही एक ही बात रह रह कर याद आ रही थी। आसिल ने जैनब को पसंद कर लिया तो? आसिल ने जैनब को कब पसंद किया? किया भी तो क्यों? कैसे? अम्मा ने जैनब से कहा कि वो शुक्राने के नफिल पढ़े। उसने पढ़ लिए। आसिल ने जैनब को पसंद कर लिया, सिर्फ़ इस पहली मुलाकात में, जब वो गलती से उसके ऑफ़िस चली गई थी। जैनब के वजूद में ठंडी आबशार का झरना जारी हो गया। पहली बार पसंद किए जाने का एहसास हुआ। शिद्दत से हुआ, बहुत खूब हुआ। उसके अंदर का समा बदला। उसने उसे पसंद किया। रिश्ता भी आ गया। इतना कुछ जैनब के लिए।
था क्या ज़ैनब में? ना वो आसिल की तरह खूबसूरत थी, ना ही उसके खानदान की तरह अमीर, ना ही लायक फायक, ज़हीन फतीन। कौन सी बात आसिल को उसमें पसंद आ गई? वो छोटा सा मुकालमा जो इत्तेफाकन दोनों के दरमियान हुआ। उस वक्त उसे ये भी मालूम नहीं था कि आसिल कंपनी का मालिक है, बल्कि वो डर गई थी जबकि सर जब्बार ने कहा कि उसे निकालने के लिए कहा गया है। ज़ैनब सोचते सोचते मुस्कुराने लगी। उसने सारा वाकया अव्वल आखिर अपनी डायरी में लिखा, साथ चंद अशार लिखे और लिखते लिखते वो सो गई। ज़ैनब के घर सिर्फ निकाह हुआ था, बाकी के सब इंतजामात उनके थे। बारात और रुखसती उन्हीं के बुक करवाए गए होटल से हुई थी। ज़ैनब की एक दोस्त शदीद तरीन डिप्रेशन में चली गई। इतनी दौलत, इतना हुस्न ज़ैनब के लिए। आसिल तकदीर लिखने वाले कलम ने ज़ैनब का नाम ही क्यों लिखा? ऑफिस के बाद से उसकी आसिल से कोई मुलाकात नहीं हुई थी, ना ही बात हुई थी। उस पर जब भी ज़ैनब की नजर पड़ी वो खामोश ही मिला, जैसे मालूम ही ना हो कि कहाँ खड़ा है और क्या कर रहा है। उनका घर चंद एकड़ पर बना था। बस ज़ैनब को हंसी आ गई। उसने अपना बेडरूम देखा तो हैरान रह गई। घर ऐसे भी होते हैं? वो कैसे सोच सकती थी? देखती तो सोचती। आसिल ही उसका हाथ पकड़कर कमरे में लाया था। उसने उसे काउच पर बिठा दिया और खुद उसके सामने कुर्सी घसीट कर बैठ गया। उसका सर झुका था और वो काफी देर तक सोचों में गुम रहा। जिंदगी का बड़ा अरसा मैंने यूरोप में गुजारा है। उसने सर को झटका, गोया बात यहाँ से शुरू नहीं करनी। मॉम जी मेरी शादी करना चाहती थी क्योंकि वो अचानक बहुत बीमार हो गई हैं। वो मुझसे बहुत प्यार करती हैं, मैं भी उनसे प्यार करता हूँ। उनकी ख्वाहिश थी मेरी शादी और मैंने कर ली। मैं अचानक इस तरह शादी करना नहीं चाहता था। मैंने एक बार तुम्हें देखा, तुम मुझे अच्छी लगी। मैं चाहता था कि हम दोनों को कुछ वक्त मिले। ऐसे ही डायरेक्ट शादी मुझे ये पसंद नहीं, लेकिन मॉम जी की जिद के आगे मैंने उनकी मान ली। ज़ैनब को बड़ी खुशी हुई कि इतना खूबसूरत दूल्हा उसके ऐन सामने बैठा कह रहा है कि वो उसे पसंद आ गई थी, वो भी पहली नजर में। अगर हम पहले एक दूसरे को समझ जाते तो ठीक था। ज़ैनब ने ताईद में सर हिलाया। अचानक शादी? वो झुंझला कर उठा। चंद माह से ज़ैनब लगातार रो रही थी। वो यतीम हो गई, यतीम हो गई सुन रही थी। तुम मुझे अच्छी लगी, ये सुना तो बहुत अच्छा लगा। रोने वाली उसकी आंखें मुस्कुराने लगीं। भूल जाने वाले दिमाग को सारी गजलें, सारे अशार याद आने लगे। चंद गानों के बोल भी याद आ गए। उसने अपने बेहद खूबसूरत शौहर को कमरे में चलते फिरते देखा। उसके चेहरे पर दराई झुंझलाहट को, आंखों में उतर आने वाली थकन को। इस बार वो गजलें उसे अधूरी लगीं, अशार नाकाफी लगे। कोई एक बार फिर आसिल को देख ले और नए सिरे से शायरी करे।
दुल्हन बनी बैठी वो उसे देखे गई। उसने एक बार भी नहीं सोचा कि एक बार भी आसिल ने उसे नज़र भरकर नहीं देखा। उसने कपड़े बदले और जहाजी साइज़ बेड पर सो गई। आसिल ने कहा कि वो मॉम जी के साथ साथ रहा करे और वो उनके साथ साथ ही रहती। उनका कहना था कि वो हकीकत को तस्लीम कर चुकी हैं और अपने घर और खानदान में ही मरना चाहती हैं। ज़ैनब को शुरू में मॉम जी से और बाकी सबसे भी बहुत डर लगता था। वो शायद एहसास कमतरी का शिकार होती। उसे लगता कि वो उसे पसंद नहीं करते होंगे, लेकिन वो सब पूरी तरह मॉम जी में ही उलझे रहते थे और वो उसे नापसंद क्यों करते? जब मॉम जी उसे पास बिठाए बातें करती रहती थीं, सब उन्हीं के आसपास रहते थे। जैनब भी ज़्यादातर उन्हीं के कमरे में रहती थी। मॉम जी कहती, जैनब, जाओ, अच्छी तरह से तैयार होकर आ जाओ। जैनब तैयार होकर आ जाती। जैनब, फला रंग का सूट पहनाओ, वो मेरी पसंद का था। जैनब पहन आती। वो उसे बताती कि कैसे दूध को दो चार बार उबाल कर उसे चाय बनानी है। वो बनाकर ले आती। वो एक घूंट लेती और कहती हाँ ऐसी ही, बिल्कुल ऐसी ही। वक्फे वक्फे से जब वो अस्पताल में दाखिल हुई तो वो उनके साथ रहती। आसिल भी साथ साथ ही रहता। आसिल उनका हाथ पकड़े पकड़े सहलाता रहता और जब वो बातें करते करते सो जाती तो कुर्सी पर बैठे बैठे खुद भी गर्दन एक तरफ़ कर लेता। वो एक तरफ़ रखे सोफे पर दराज हर रात यही एक मंजर देखती। दोनों खूब बातें करते, हँसते और एक के बाद दूसरा सो जाता। एक दिन उसने छोटा कुशन एहतियात से आसिल की गर्दन उठाकर पीछे रख दिया। उसने जरा की जरा आँख खोली और फिर बंद कर ली। वो रात भर आसिल को देखती रहती। चंद दिन पहले उसने उससे कहा कि वो उसकी टाई बांधना चाहती है। टाई बांधते आसिल के हाथ रुक गए। उसने तेज नज़रों से उसे देखा। क्यों? अबरू चढ़ गए। क्योंकि मुझे अच्छा लगेगा और आपने कहा था कि मैं आपको अच्छी लगती हूँ। आसिल पछताया। मैं अपने काम खुद करता हूँ। ये काम तो नहीं, उसने आगे बढ़कर टाई पकड़ ली। आसिल ने हाथ छोड़ दिए। अनोखी सूरत हाल थी। वो मुस्कुरा रही थी और वो तने हुए आसाब के साथ खड़ा होने पर मजबूर था। वो उसे बता रही थी कि सिर्फ़ उसके लिए उसने टाई बांधना सीखी है और वो ऐसे ही उसका हर काम सीख जाएगी। कौन से काम? उसने पूछ ही लिया। है बहुत से काम, बिला वजह की मुस्कुराहट। ये मुस्कुराहट हमा वक्त उसके होठों, उसकी आँखों में रची बसी रहती। जैनब को हर आने वाले और गुजर जाने वाले पल ये सोच सोच कर बहुत खुशी होती कि आसिल उसे पसंद करने लगा था।
वो अच्छी शक्ल सूरत की मालिक थी। सफेदी माइल गंदमी रंग था, कमर तक लंबे बाल थे, आँखें गहरी स्याह थीं और बहुत भली लगती थीं। ठीक है, वो बेहद खूबसूरत नहीं थी, लेकिन आसिल के खानदान में आकर उसे सारी खूबसूरती मिल गई थी। समरा उसके लिए शॉपिंग करती, उसे अपने साथ पार्लर लेकर जाती। ऐसा नहीं होता कि वो कोई लिबास पहनती और उस पर जचता नहीं। और फिर उसने सिर्फ़ एक सच को मान लिया था। जब वो आसिल को अच्छी लग गई तो भले से वो खूबसूरत लोगों की सफ में खड़ी ना हो पाए, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इतने से दिनों में उसने बहुत कुछ जान लिया था। ये भी कि मोम जी की वजह से आसिल बहुत परेशान है। वो मोम जी की वजह से सारी सारी रात नहीं सोता और सोता है तो लाइब्रेरी में। एक बार वो रात गए लाइब्रेरी गई और आसिल से पूछा कि उसे कुछ चाहिए तो नहीं? उसने कहा कि उसे दरवाज़ा बंद चाहिए। ज़ैनब को बुरा लगा और सारी रात सो नहीं सकी, मगर अगले दिन उसे देखते ही सब भूल गई। एक दिन वो उसकी वार्डरोब ठीक कर रही थी कि उसने उसका बाजू पकड़कर पीछे किया और कहा कि वो उसकी चीज़ों में ना घुसा करे। उसका अंदाज इतना बुरा था कि वो रोने लगी। छुप कर रोते वक्त उसे बाबा भी याद आ जाते, फिर वो दिल खोल कर रोती। शाम को मोम जी के पास अस्पताल जाने लगे तो जैनब ने फ्रंट सीट की खिड़की से देखकर उसे कहा कि वो उसकी गाड़ी में नहीं बैठेगी और किसी और के साथ चली जाएगी। पलटते पलटते उसने आसिल को मुस्कुराते देखा। वो ड्राइविंग सीट से बाहर निकला। सॉरी। उसकी किसी बात पर वो मुस्कुरा रहा था। सॉरी भी कहा। उसे बहुत खुशी हुई। उसका सारा गुस्सा जाता रहा और वो गाड़ी में जा बैठी। इसका मतलब ये नहीं कि तुम फिर से वो करो जिससे मैंने मना किया है। उसने ताईद में सर हिलाया। जैनब ने कई बार लड़कियों को गर्दन मोड़ मोड़ कर उसे देखते देखा। उसका जी चाहता कि वो उन सब के पास जाए और कहे, ये मेरा है और मैं भी इसकी हूँ। वो बेहद खूबसूरत और शानदार था। ज़ैनब अक्सर अल्फाज जोड़ती रहती कि जब कभी उन दोनों में जरा ज़्यादा दोस्ती हो जाएगी तो वो आसिल की तारीफ़ करेगी। वो उसे अपने अल्फाज में बयान करेगी। सोते हुए, जागते हुए, खाना खाते, बातें करते, उलझी शक्ल लिए लैपटॉप पर काम करते हुए वो उसे हर बार कितना अच्छा लगता है। उसने हाथ रोक कर उसकी तरफ़ सवालिया नज़रों से देखा। वो वॉशरूम के अधखुले दरवाजे से अंदर आकर दीवार के साथ टेक लगाए खड़ी थी। जाओ यहाँ से। नहीं, मुझे देखना है। क्या? उसकी आवाज़ में गुस्सा था। मैंने कभी देखा नहीं कि शेफ कैसे बनती है। बाबा की दाढ़ी थी तो मैं तुम पागल हो? वो मुस्कुराई लेकिन देखती रही। उसने हाथ रोक कर उसे बाहर किया और दरवाज़ा बंद कर दिया। उसे गुस्सा आ गया और वो मुँह फुलाकर बैठी रही। वो बाहर निकला और चला गया। उसे अंदाज़ा भी नहीं हुआ कि वो नाराज़ है। मैं तो कभी भी नहीं मानूँगी। रोस्ट कड़ाही से भी नहीं। ना, दो हज़ार से। दो हज़ार और सात रोस्ट कड़ाही। फिर शायद।
फिर भी शायद वो दाढ़ी खुजाने लगे। उसने सोचा कि आसिल के पास तो इतने पैसे हैं, फिर भी वो उनसे बिना पैसों के ही मान जाती। कैसे? शायद सिर्फ़ उसकी एक हल्की मुस्कुराहट से उसने अपनी आदतें बाबा के हाथों खराब कर डाली। अभी वो खामोश थी। वो सोचती, अगर मॉम जी बीमार ना होती और आसिल की पसंद की ये शादी आम हालात में हुई होती तो वो रोज आसिल को ऐसे ही तंग करती जैसे बाबा को करती थी। वो हर गुजरते पल के साथ उसे शिद्दत से सोचते रहने की बीमारी में मुब्तला हो चुकी थी। गुजरने वाले हर दिन के साथ मोम जी बहुत लागर होती जा रही थीं। नाश्ते के दौरान खाने की टेबल पर लाउंज में बैठे सब खामोश ही होते थे। समरा अपनी नम आँखें साफ़ करती रहती। आसिल ज़रूरत से ज़्यादा चुप होता। हर फर्द खामोश और उदास था। मोम जी की मौत कबल वक्त ही उन सब पर तारी हो चुकी थी। वो किसी की नम आँखें देख लेती तो खुद रोने लगती। उसे बाबा याद आ जाते। आसिल और डैड ने ऑफ़िस जाना तकरीबन खत्म कर दिया था। रिश्तेदार मिलने वाले मिजाज कुर्सी के लिए आते, मोम जी घबरा जाती। उन्हें लगता उनसे उन्हीं की मौत की ताजियत की जा रही है। आसिल मोम जी को लेकर कनाडा जाने के लिए तैयार हो गया। मिजाज कुर्सी के लिए आने वाले लोग उन्हें शिद्दत से मौत का एहसास दिला रहे थे। एक एक करके वो सब कनाडा चले गए। आसिल मोम जी के छोटे छोटे काम खुद करता। मोम जी बहुत खुश होती जब आसिल अपने हाथों से उनके काम करता। अक्सर मोम जी जैनब का हाथ पकड़कर उसे अपने पास कई कई घंटे बिठाए रखती। आसिल को भूलने की बहुत आदत है। मुझे हरीम नाम बहुत पसंद है। आसिल बाप बनेगा तो तुम उसकी बेटी का नाम हरीम रख दोगी। उसने फ़ौरन इस बात में सर हिला दिया। लड़के के लिए भी एक नाम बता दूँ? उनके अंदाज पर जैनब हंसने लगी। वो खुद भी हंसने लगी। तुम अच्छी लड़की हो। ज़िंदगी के इस मोड़ पर आकर एहसास होता है कि ज़िंदगी की खुशियाँ इंसानों से जुड़ी होती हैं, चीज़ों से नहीं। आसिल की खुशियाँ भी तुमसे जुड़ी हैं। मैं बे औलाद होकर भी औलाद वाली हूँ। मैंने सिर्फ़ खुले दिल से मोहब्बत की और मुझे उसका इनाम मिला भी। तुम भी करती हो? वो पूछ रही थी। वो मुस्कुराहट दबा रही थी। कितना शर्माती हो तुम? उन्होंने उसके गाल पर चुटकी ली। माफ़ करना जानती हो? सीख जाओ। जो बीवी माफ़ करना सीख जाती है, बहुत सुखी ज़िंदगी गुजारती है। उसने सर हिलाया। मेरे आसिल को दुखी ना करना। मैंने उसे पंद्रह सालों की दुआओं के बाद पाया है। मुझे अपनी ज़िंदगी के खत्म होने का दुख नहीं है, क्योंकि आसिल में ही मेरी ज़िंदगी है। वो अपनी ज़िंदगी जिए। मेरी कोई ऐसी दुआ नहीं जिसमें आसिल का नाम ना आया हो। मैंने समरा और असद को भी भुलाए रखा। मुझे आसिल को याद रखकर बहुत सुकून मिलता है। मुझे भी। उसने कहा नहीं। बातें करते करते वो दवा के जेर असर सो गईं। उनका इलाज मुमकिन नहीं था। उनकी सिर्फ़ तकलीफ़ कम की जा रही थी। चंद दिनों बाद वो दो दिन की मुसलसल बेहोशी में फौत हो गईं।
ज़ैनब और आसिल की शादी के ठीक नौ माह बाद उनकी मौत का शोक तो वो उनकी ज़िंदगी में ही मना रहे थे, लेकिन हकीकी मौत ने गहरा असर किया। आसिल चंद दिन अस्पताल रहा। ज़हनी और जिस्मानी तौर पर उसने काफ़ी असर लिया था। जो खामोशी उनकी बीमारी के दौरान थी, वही खामोशी उनके जाने के कई हफ्तों बाद तक रही। समरा को उसका शौहर फॉरेन ट्रिप पर ले गया। उसका कहना था कि इस तरह उसका दिल बहल जाएगा। आसिल को भी कहा, लेकिन वो नहीं माना। डैड ने मामा और जैनब को अमेरिका भेज दिया। वो आसिल के बगैर नहीं जाना चाहती थी, लेकिन डैड और मामा को इनकार नहीं कर सकती थी। उनका कहना था कि वो मामा को अकेला नहीं भेज सकते और खुद उनके साथ जा नहीं सकते। न्यू जर्सी में उनका छोटा सा फ्लैट था। हकीकतन वो पहली बार आसिल से दूर हुई थी। उसे न्यू जर्सी की हर चीज़ काट खाने को दौड़ रही थी। ज़ैनब ने आसिल को कितनी बार कहा कि वो साथ चले, लेकिन उसने सर्दमहरी से उसकी तरफ़ देखा, फिर गुस्से से उठकर ही चला गया। वो ये जानती थी कि वो अपनी मर्ज़ी का मालिक है और जब वो अपनी मर्ज़ी करता है तो किसी की भी नहीं सुनता। जिनकी सुनता था, वो जा चुकी थी। वहाँ पहुँचते ही बाथरूम का दरवाज़ा बंद करके वो रोने लगी। ज़ैनब ने चाहा कि उसकी आवाज़ ही सुन ले, मगर उसने फ़ोन ही नहीं उठाया। उसने रात का खाना भी नहीं खाया, रात भर सोई भी नहीं। कभी ठोड़ी के नीचे हाथ रखकर सोचती, कभी बेचैनी से उठकर टहलने लगती। कभी जी चाहता कि बदतमीजी की इंतहा कर दे और मामा को छोड़कर अकेली ही वापस चली जाए। मामा उसे शॉपिंग पर लेकर जाती, उसे न्यू जर्सी के मशहूर स्टोर से डायमंड के टॉप्स लेकर दिए। बड़े बड़े होटल्स में जैज म्यूज़िक में उसे डिनर करवाए। सुबह शाम उसके साथ पार्कों में वॉक की। रात को वो सोती तो आँसू छलकने लगते। वो फ़ोन करती तो कभी तो उठाया ही ना जाता और अगर उठा लिया जाता तो हाँ मैं ठीक हूँ, जल्दी में हूँ, बिज़ी हूँ, ड्राइविंग कर रहा हूँ, लंच कर रहा हूँ, कहा जाता। चंद हुर्फी जुमले और उसकी बात सुने बगैर ही फ़ोन बंद। आधी रात को उठकर खिड़की में आ खड़ी होती। उसे मैसेज करती कि वो कहाँ कहाँ गए क्या क्या देखा, मगर किसी मैसेज का जवाब ना आता। वो उसके साथ गुजारा एक एक पल याद करती बार बार दोहराती। एक बार वो लैपटॉप पर काम कर रहा था कि उसने उस पर जानबूझकर चाय छलका दी। उसने इतने गुस्से से ज़ैनब की तरफ़ देखा कि उसका दम ही निकल गया, मगर वो साफ़ मुकर गई, गलती से गिर गई। उसने बमुश्किल गुस्सा जब्त किया। तुम्हारा अंदाज सब बता रहा है। वो मुस्कुराने लगी। क्या बता रहा है? जवाब देने के बजाय वो वहाँ से उठकर चला गया। चंद दिनों में ही वो चाय वाली बात भूल गई और अपने फ्रेश जूस में से आइस क्यूब निकालकर उसकी गर्दन पर रख दिया। खालिसतन गरीबाना मज़ाक था, जो दानिश वगैरह के साथ वो करती थी और उसे भाता भी बहुत था। ये क्या बदतमीजी है? वो पूरी कुव्वत से धाड़ा। वो सचमुच डर गई और उसे देखने लगी। वो उसे ही घूर रहा था। उसने बमुश्किल कहा, मज़ाक?
ऐसे मजाक तुम किसी और के साथ करना। किसके साथ? बेसाख्ता मुंह से निकल गया। शट अप, वो धाड़ा। ज़ैनब ने उलझ कर उसकी तरफ देखा। मजाक था, बुरा था, लेकिन घटिया नहीं था। आसिल के रद्द अमल पर उसे बहुत अफसोस हुआ। ज़ैनब ने गुस्से से उसकी तरफ देखा। आप बहुत बेरहम हैं, उसने कह दिया। वो जो उठकर बाहर जा रहा था पलट कर उसे देखा। बात नहीं करते और देखते भी नहीं। चंद लहजे उसे देखकर वो चला गया। चंद बार रोकर ज़ैनब ने खुद को तसल्ली दे ली कि मजाक ही घटिया था, वरना वो इतने गुस्से में नहीं आता। और फिर वो तो इतना प्यारा है, कैसे मॉम जी का हाथ थाम कर घंटों बातें करता रहता है। एक दिन वो उसका हाथ थाम कर भी घंटों बातें करेगा, हंसेगा, हंसाएगा। लेकिन हुआ कुछ यूं कि ज़ैनब ने उसे एक छोटे बच्चे की तरह हर सूरत खुश रखना, मनाना और उसके आगे पीछे होना शुरू कर दिया था। उसने आसिल का हर काम अपने जिम्मे ले लिया था। कई रातें मॉम जी के पास गुजारते एक रात मॉम जी ने असद को रोक कर उसे घर जाने के लिए कहा था। थोड़ा सा फासला तय हुआ तो उसने आसिल से कहा कि वो गाड़ी रोक दे। उसने अचंभे से उसकी तरफ देखा और गाड़ी नहीं रोकी। मेरी कोई बात नहीं मानते, वो गुस्से से बड़बड़ाई। उसने उससे ज्यादा गुस्से से ब्रेक पर पांव रखे, जैसे कहा, लो मरो, रोक दी अब। मुझे कुछ कहना है, वो झिझकी। तो अस्पताल में कह देती। अस्पताल का माहौल ठीक नहीं था। घर जाकर कह देना। घर जाते ही आप फौरन सो जाते हैं लाइब्रेरी में। कहो आप, वो झल्ला कर उसकी तरफ देखने लगा। आप इसरार तो करें। क्या बात है ज़ैनब? इस बार आसिल ने मुस्कुराहट रोकने के लिए होंठों का कोना दांतों में दबा लिया। नज्म सुनानी है। वो बेहद संजीदा थी। तुम मुझे पोइट्री सुनाने लगी हो, आधी रात को इस तरह गाड़ी रुकवा कर? वो खुलकर मुस्कुरा दिया, इस अमर से डरे बगैर कि वो उसकी मुस्कुराहट देख लेगी और कुछ समझने लगेगी। वो गाड़ी का दरवाजा खोलकर बाहर निकल गया। सड़क पर ज्यादा रश नहीं था। उनकी गाड़ी किनारे पर खड़ी थी। वो दूर तक चलकर गया। ज़ैनब ने गर्दन मोड़कर पीछे देखा। वो बुलंद बांग कहकहे लगा रहा था। दो मिनट तक हंसते रहने के बाद वो वापस आकर बैठ गया। टिश्यू से अपनी आंखों के कोने साफ किए और एक टिश्यू उसके आगे भी किया कि अगर उसका दिल टूट चुका है और वो रोने वाली है तो आंखें साफ कर सकती है। सारा रास्ता वो रोहांसी बैठी रही, इस इंतजार में कि वो कहेगा चलो सुनाओ। लेकिन बुरा हो हर उस चीज का जिसने आसिल को ऐसा बना दिया था, खास कर उस यूरोपियन यूनिवर्सिटी का जहां से आसिल ऐसा रूखा बनकर निकला था। उसने अपनी लिखी नज्म मैसेज में लिखकर उसे भेज दी। दिन गुजर गया और जवाब क्या आया?
सवालिया निशान। चंद और दिन गुजरे तो आसिल ने उसे ड्राइवर के साथ घर भेज दिया और एक घंटे बाद खुद भी घर आ गया। जैनब को बहुत बुरा लगा। जैनब को हैरत थी, पसंद की शादी कर ली थी। अब इस पसंद को मजीद पसंद करने का उसका इरादा नहीं था। वो तो कभी उसकी तरफ़ नज़र उठाकर भी नहीं देखता था। फिर भी जैनब को लगता वो हर वक्त सिर्फ़ उसे ही देखता है, उसे पसंद जो करता है। उसने मामा से कहा कि वो आसिल से कहें कि वो भी यहाँ आ जाए। मामा ने कहा भी, मगर उसने कहा ऑफ़िस में काम बहुत है। मामा का मेडिकल चेकअप हो चुका था, रिपोर्ट्स आनी थी, उनकी सेहत अच्छी होती जा रही थी। मॉम जी और उनमें बहुत दोस्ती थी। मामा डैड के साथ पार्टीज़ अटेंड करती रहती थीं। घर और बच्चों को मॉम जी ने ही देखा था। दोनों एक दूसरे की मशकूर रहीं। एक औलाद देने पर, एक औलाद की परवरिश करने पर। रिश्ता सौकन का था, ये ज़ाहिर ही नहीं होता था। इतने से अरसे में ज़ैनब भी जान गई थी कि मॉम जी किस शिद्दत से सबसे प्यार करती हैं, सबका ख्याल रखती हैं। न्यू जर्सी में वो अपने बुरे तरीन वक्त से गुजर रही थी, लेकिन जब मामा ने बताया कि आसिल बिज़नेस के सिलसिले में फॉरेन ट्रिप पर है तो जैनब को बहुत खुशी हुई। वो न्यू जर्सी भी ज़रूर आएगा, वो जानती थी। वो हर रोज ऐसे बन ठन कर रहती जैसे वो अभी आ जाएगा। उसे लगता था कि वो उसे सरप्राइज़ देगा, लेकिन अगले कई दिनों तक वो नहीं आया, ना ही फ़ोन किया। वो बाथरूम में छुप छुप कर रोती रही। चंद मजीद हफ़्ते गुजार कर मामा ने समरा के पास लंदन जाने का सोचा। डैड का आने का इरादा भी था। जैनब वापस जाकर क्या करती? आसिल पाकिस्तान में भी नहीं था। उसने आसिल को मैसेज किया कि वो लोग लंदन में हैं और वो अपने बिज़नेस टूर से फारिग होकर उनके पास आ जाए, और उसने ये भी लिखा कि वो उसका इंतज़ार कर रही है। उसे यकीन था कि वो लंदन ज़रूर आ जाएगा। मामा बता रही थी कि ये शहर उसे बहुत पसंद है और वो भाग भाग कर यहाँ आता है। बिज़नेस टूर कहीं का भी हो, यहाँ ज़रूर रुक कर जाता है। यहाँ आकर उसका इंतज़ार बढ़ गया। उसने मामा के साथ की गई शॉपिंग इस्तेमाल करनी शुरू कर दी। वो बहुत अच्छी तरह से तैयार होने लगी थी। उसकी रंगत निखर कर सुर्खी माइल लगने लगी थी। गहरी स्याह भवों के साथ गहरा स्याह काजल उसकी आँखों में बहुत अच्छा लगता। मामा ने पहली बार उसे ऐसे काजल लगाए देखा तो दिल खोलकर तारीफ़ की। मामा एक बड़े सैलून से बाल सेट करवा रही थी। वो उठकर बाहर आ गई। सैलून एक बड़े शॉपिंग सेंटर में था। कॉफ़ी का मग लेकर वो ग्लास वॉल के पास आकर खड़ी हो गई। बूंदाबांदी हो रही थी और उसने लॉन्ग कोट और सुर्ख मफलर में आसिल को तेज़ी से सड़क पार करते देखा।
वो शॉपिंग सेंटर के सामने बने पार्किंग लॉट से निकल रहा था। मग छोड़कर वो तेज़ी से तीसरी मंजिल से पहली मंजिल पर आई, भागती हुई बैरूनी दरवाजे से बाहर निकली। यकीनन मामा ने उसे बता दिया होगा कि वो लोग कहाँ हैं। उसे मालूम था कि वो अचानक ही आएगा। वो उसे जान गई थी। वो उसे सरप्राइज़ देने वाला था। वो सड़क के दोनों तरफ़ बनी दुकानों से उसके लिए फूल लेने गया होगा। तेज़ी से भागते हुए भी उसने काफ़ी कुछ सोच लिया। वो मार्केट के अंदर चली गई। कुछ ही फासले पर उसे साफ़ सुथरे शीशे के पार वो नज़र आ गया। वो आसिल ही था। वो बेइंतहा खुश हुई। गहरा सांस लिया, खुद को नॉर्मल किया, पर्स में से आईना निकाल कर खुद को देखा, फैल जाने वाले काजल को ठीक किया, बालों में हाथ घुमाकर जरा स्टाइल दिया, फिर आहिस्ता आहिस्ता चलती उस दुकान के पास आई। वो जरा सा तिरछा होकर खड़ा था और उसके होंठ हिल रहे थे। उसने दरवाज़ा खोला और ऐन उसके सामने जा खड़ी हुई। तुम? आसिल ने इस तरह कहा कि उसकी मुस्कुराहट गायब हो गई। ये कैसा है? दूसरी आवाज़ आई। आसिल की नज़रों के ताकुब में उसने आवाज़ का ताकुब किया। वो लड़की जरा फासले पर हाथ में दो मुख्तलिफ़ जूते पकड़े पकड़े पूछ रही थी। ये फारिहा है। हाय, वो खड़ी हो गई, हाथ आगे किया। अगर आसिल दुनिया का सबसे खूबसूरत लड़का था तो वो दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की थी। ज़ैनब ने बमुश्किल उसका हाथ थाम लिया। ये ज़ैनब है, सरमद अंकल की बेटी। ओह, ज़ैनब, तुम्हारे डैड से मिल चुकी हूँ मैं एक बार। ज़ैनब ने उलझ कर आसिल की तरफ़ देखा और उसने इस अंदाज में उसे घूरा कि वो खामोश खड़ी रही। यूनिवर्सिटी से आ रही हो? उसकी आवाज़ बहुत खुशकुन थी। ज़ैनब ने सर हिलाया। हम शॉपिंग बाद में कर लेंगे, कुछ खाते हैं। ज़ैनब ने नज़र चुरा कर आसिल की तरफ़ देखा। वो ऐसे खड़ा था जैसे उसे जानता ही नहीं। अपनी बीवी को वो पहचान नहीं रहा था। उसका यही अंदाज उसे हैरान और परेशान कर रहा था। मैं जल्दी में हूँ। शुक्र रहा कि वो रोई नहीं। जल्दी में हो? कम ऑन, वो मुस्कुराई। चलो मेरे साथ, मुझे तुम्हारे कज़न की कुछ शिकायतें करनी हैं। उसने अदा से मुस्कुराकर आसिल की तरफ़ देखा। ज़ैनब ने हाथ आगे किया। मैं चलती हूँ। ओके, फारिहा ने उसका हाथ थाम लिया, फिर अपना बायां हाथ ज़ैनब के आगे किया। कैसी है? उसका इशारा अंगूठी की तरफ़ था। तुम्हारे कंजूस कज़न ने दी है, कहकर उसने आसिल का बाजू थाम लिया और उसके साथ लगकर खड़ी हो गई। ज़ैनब ने दूर तक बनी दुकानों के शीशे टूटते देखे। मैं और आसिल इंगेज हो गए हैं, उसने कहा। उसने इस बार आसिल की तरफ़ नहीं देखा और बाहर की तरफ़ लपकी। फारिहा का कहा बाएँ दूर तक उसके पीछे आया। वो टैक्सी में बैठी तो उसने आसिल को तेज़ी से पीछे आते देखा, लेकिन फारिहा का बाएँ गूंजता ही रहा।
उसका फोन बजने लगा, फिर मैसेज आया। उसने ना फोन सुना ना मैसेज पढ़ा। उसने टैक्सी ड्राइवर से कहा कि उसे ऐसी जगह ले जाए जहां उसके अलावा कोई ना हो। वो उसे दरख्तों में घिरी एक झील तक ले गया, जहां दूर दूर तक इक्का दुक्का लोग ही नजर आ रहे थे। वो एक दरख्त के साथ टेक लगाकर खड़ी रोती रही बहुत देर तक। फिर एहसास हुआ कि वो कितनी बड़ी बेवकूफ है, पागल है, ना समझ है। आसिल की बात सुने बगैर वो क्या क्या सोच रही है। उस लड़की ने मजाकन कह दिया होगा, दोस्तों में तो ऐसे मजाक चलते हैं। आसिल का फोन आ रहा था। उसने पूछा वो कहाँ है? उसने जगह का नाम बता दिया। मैं आ रहा हूँ, उसने कहा। वो आ रहा है। वो खुश हो गई, लेकिन फिर रोने लगी। कुछ ही देर में आसिल उसके पास था। वो उसे देखते ही उससे लिपट गई। इतने से वक्त में उसने उसे बुरी तरह से खोया था। खो कर मिल जाने वालों की तरह वो उससे लिपट गई। आसिल ने सरदमेहरी से उसे अलग किया, फिर उसे लेकर गाड़ी में आ बैठा। सारा वक्त वो उसकी तरफ बार बार देखती रही, लेकिन वो खामोशी से लब नीचे कार चलाता रहा, जैसे कार में अकेला बैठा हो। उसकी आंखों का काजल रो रो कर फैल चुका था। सरमद अंकल की बेटी, वो पूछना चाहती थी उसने ऐसा क्यों कहा, लेकिन खामोश बैठी रही। और ये कि वो लंदन कब आया। बैठो, उसने एक तरफ इशारा किया। यह आसिल का फ्लैट था। वो बैठ गई। उसका जरखेज दिमाग चुप था। हाँ, दिल तेजी से धड़क रहा था। ज़ैनब का ख्याल था कि वो उसे बताएगा कि वो कितना गलत समझकर वहां से चली आई। मैं तुम्हें तलाक दे रहा हूँ। वो सफेद पड़ गई। वो उसकी तरफ देखती रह गई। I am sorry Zainab, लेकिन ऐसा ही होना है। मैं तुम्हें सब बता देता हूँ। एक तेज रफ्तार झक्कड़ उसके दिमाग में से होकर गुजरा। मैं फारिहा से मोहब्बत करता हूँ। वो मोहब्बत का लफ्ज जानता था। वो गलत नहीं थी। सिर्फ उसी से शादी करनी थी मुझे। किसने कहा था कि वो कम बोलता है? हालात हम दोनों के दरमियान ऐसे बदले कि हम अलग हो गए। हम दर्द राह ढूंढ कर अंदर घुसने लगा। मॉम जी की बीमारी उनकी ख्वाहिश से मजबूर था। आसिल मजबूर था, बुरा नहीं। मुझे तुमसे शादी करनी पड़ी। रियान ने कहा, अगर मैं किसी जरूरतमंद खानदान की लड़की, जरूरतमंद, गरीब और यतीम भी। मेरी नीयत बुरी नहीं थी, इरादा भी, बस मोहब्बत ही तो ले डूबती है। हालात इतने खराब हो गए, इतने उलझ गए। वो आहिस्ता आहिस्ता उसे बताने लगा, मैं फारिहा के बगैर नहीं रह सकता ज़ैनब, और मैं आसिल के बगैर। आखिर उसने कह दिया, ऊंची आवाज में आसिल की तरफ देखकर। वो चौंका और फिर अनजान बन गया। इतनी बड़ी बात सुनकर भी वो अनजान बन गया। मैंने तुम्हारे अकाउंट में दो करोड़ जमा करवा दिए हैं, उसकी बात का जवाब था। उसने शादी के फौरन बाद ज़ैनब को पचास लाख का चेक भी दिया था।
वो तुम्हारे हैं, जैसे चाहो खर्च करो। उसने बाबा का कर्ज उतार दिया। आसिल ने उसके दोनों छोटे भाइयों के प्राइवेट कॉलेजेस में एडमिशन करवा दिए थे। ज़ैनब खुशी से निहाल हो गई कि उसे इतनी फ़िक्र है। वो उसका शौहर था, लेकिन बाबा की तरह उनका ख्याल रख रहा था। आपा के शौहर को अच्छी फर्म में अच्छी पोस्ट पर लगवा दिया था। उन्हें गाड़ी और घर मिल गया। डिफेंस में एक घर खरीदा है तुम्हारे लिए। कब्रिस्तान में एक कब्र खरीदनी चाहिए थी, वो नहीं खरीदी? उसने सुर्ख आँखों को रगड़ कर उससे पूछा। उसने जवाब नहीं दिया, देखता ही रहा। तुम जानती हो मैं हमेशा लाइब्रेरी में सोता रहा हूँ। हमारा सिर्फ़ निकाह। इतनी वक़्त मेरी, मेरे जिस्म की और मेरा दिल, उसका नहीं सोचा। इतने पैसे निकाह के दे रहे हैं, वो चिल्लाई। सिर्फ़ निकाह के लिए इतने पैसे? कितने पैसे वाले हैं आप? मुझे तो मालूम ही नहीं था। एक साल चंद माह इतने पैसे और दूसरी चीज़ों के? आसिल ने लब भींच कर उसकी तरफ़ देखा। पहली चीज़ मेरी मोहब्बत, दूसरी चीज़ भी मेरी मोहब्बत, तीसरी चौथी मोहब्बत। मोहब्बत के एक एक पल को सदियों से जरब दो, अनगिनत का हिसाब निकालो, मेरे हिस्से में आप आए। मैंने नहीं कहा था कि मुझसे मोहब्बत करो, वो तलखी से बोला और खड़ा हो गया। ज़ैनब ने धुंधली आँखों से उसे खड़े होते देखा। जैसे आपने मुझसे शादी कर ली, मैंने आपसे मोहब्बत कर ली। अब दे मेरा बकाया मुझे। उसने खड़े होकर उसके आगे हाथ फैलाया। कहा ना, मोहब्बत का नाम मत लो, ये तुम्हारे लिए नहीं थी। उसकी कड़वी आवाज़ गूंजी। आसिल खुद को किसी कटहरे में खड़ा करें और पूछें पूछें खुद से, आपसे ना करती मोहब्बत तो किससे करती? एक बीवी अपने शौहर से मोहब्बत नहीं करेगी तो किससे करेगी? रात दिन में अपने शौहर के साथ रहते हुए मोहब्बत किसी तीसरे से करती? उसकी आवाज़ बुलंद हो गई। हज़ारों लोगों में आपने मुझे इजाज़त दी कि मैं आपसे मोहब्बत करूँ। कैसे ना करती? आसिल ने नज़रें कहीं और ही टिकाई हुई थीं। आसिल के इस अंदाज पर उसने दोनों हाथ आँखों पर रख लिए और रोने लगी। मेरा हाथ पकड़कर आपने कहा था, मैं आपको अच्छी लगी। वो झूठ था। तो साथ ये भी बताना था आसिल कि ये झूठ है, इसे सच मत समझ लेना। मैं शर्मिंदा हूँ। तने हुए आसाब और बेरहम साकित नज़रों को न जाने किस नुक्ते पर टिकाए उसने कहा। मैंने मोहब्बत कर ली, वो रोने लगी। गलती ही सही, मगर मुझे इसका हल भी तो बताएँ। भूल जाओ मुझे। उसने हल निकाल दिया। वो जाना नहीं चाहती थी। वो रुकना नहीं चाहता था। आसिल, उसने बेगैरत बनना भी गवारा कर लिया। जैनब, तुम बहुत सिद्धि हो। वो उकता गया। कैसे?
वो हैरान हुई। मैं तुम्हें हर चीज लेकर नहीं दे सकता। मुझे हर चीज नहीं चाहिए। जो मांग रही हूँ सिर्फ वही। वो चिल्लाई। बहती आंखों को बहने दिया और दोनों हाथ जोड़ दिए। ऐसा मत करें, मुझे तलाक मत दें, मेरे साथ रहें आसिल, प्लीज। मैं रह लेती अगर आपके बगैर रह सकती। मैं दुनिया में हर काम को करने के लिए कोशिश करूंगी, आपके बगैर रहने की कोशिश की तो मर जाऊंगी। आसिल ने नजरें उठाकर उसकी तरफ देखा। तुम पाकिस्तान चली जाओ, जल्द ही ठीक हो जाओगी। उसके पास ज़ैनब के हर सवाल का जवाब था। क्या मैं आपको कभी अच्छी नहीं लगी? उसकी नजरें वापस पलट चुकी थीं। ज़ैनब के तो सवाल ही खत्म नहीं हो रहे थे। कितनी बार आप मेरी तरफ देखकर मुस्कुराए। मॉम जी का दिया हुआ सफेद ड्रेस जब मैंने पहना तो आपने मेरी तरफ मुस्कुरा कर देखा था। जब मैंने आपको एक शेर सुनाया तो आपने कहा वो मेरी तरह का है। आपने कहा ज़ैनब तुम पागल हो। एक बार आपने मेरे गाल पर चुटकी ली और कहा एक बच्चा भी मुझसे ज्यादा समझदार होगा। दो बार मैंने आपको कॉफी बनाकर दी और आपने कहा कि आपको ऐसी ही कॉफी दोबारा चाहिए। मॉम जी जब चुपके चुपके आपसे मेरी बातें करती थी तो आप हंसते थे। आपने मेरी तरफ देखा जब मैं अपने बाल बना रही थी और वो मुझसे बन नहीं रहे थे। आपने लैपटॉप के पीछे अपनी हंसी को छुपा लिया। एक बार सुबह आपने मुझसे पूछा कि क्या मैंने नाश्ता कर लिया है। कितनी बार आप मुझे देखकर मुस्कुराए। क्या वो सब मोहब्बत नहीं थी? वो खुद नहीं समझ रही थी कि वो क्या कह रही है, उसे क्या कहना है, उसे दलाइल देने हैं या शिकायत करनी है या इज्जत नफ्स रखने वालों की तरह गर्दन उठाकर वहां से चले जाना है। वो वहां से चली जाती, उसका दिल ये फैसला कबूल तो करता। आसिल अंदर कमरे में चला गया और दरवाजा बंद कर लिया। मतलब अब जाओ यहाँ से ज़ैनब अब्दुल कलाम, खेल खत्म हुआ। वो ज़ैनब आसिल से ज़ैनब अब्दुल कलाम हुई। टैक्सी से आते हुए वो खिड़की के पार ऐसे देख रही थी जैसे दरिया में उसके एक पांव का जूता गिर गया हो और उसे एक जूते के साथ वापस आना पड़ा हो। कितनी सुबकी हुई एक पांव में जूता पहनकर, एक नंगे पांव से चलकर। अच्छा होता वो दूसरा जूता भी उतार फेंकती। यक तरफा मोहब्बत एक पांव में पहने जूते की तरह होती है, ना ठीक से चला जाता है और उतारा भी नहीं जाता। वो बेड के किनारे बैठी थी। वो काम चोर नाअहल लड़की एक ही अंदाज में एक ही जगह बुत बनी बैठी रही, ना थकी ना टूटी। सांसों की आमद रफ्त कुदरती थी, अगर उसके हाथ में होती तो उन्हें भी रोके रखती। बहुत देर बाद उठकर उसने पर्दे बराबर किए। करीब ही साइड टेबल पर आसिल की तस्वीर रखी थी। उसने हाथ मारकर उसे गिरा दिया। कोट और मफलर उतार कर फेंका। कानों के बुंदे, उंगलियों की अंगूठियां, घड़ी, ब्रेसलेट, जूते दो करोड़ अकाउंट में जमा करवा दिए हैं। वार्डरोब खोलकर उसने कपड़े निकाले। खिड़की खोली और बाहर फेंकने लगी। बैग, जूते, ज्वेलरी, घर वालों के लिए खरीदे तहाइफ आसिल के लिए चंद चीजें, डिफेंस में घर। ऐन खिड़की के नीचे बैठकर उसने अपना सर थाम लिया। इतनी चीजें दी, एक खुद को ही इस अंबार में नहीं रखा। दिमाग की नसें फटने के करीब थीं। दौलत के बलबूते पर कैसी तिजारत की। उसने उसे कितनी बुरी तरह से खरीदा था। ना खरीदते हुए उसे बताया, ना फेंकते हुए। दोनों तरफ के सौदे अपने हाथ में ही रखे। अपनी बेवकती का एहसास बढ़ने लगा। इतनी तजलील, इतनी बेरहमी, इतनी धुतकार। उसका जी चाहा अपने वजूद को मलिया मेट करके इस दुनिया पर थूक दे और फिर पूछे आसिल से, अब खुश हो? मोहब्बत भी मैंने की, जान भी मैंने दी। उसके पास चंद हजार पाउंड्स और कागजात थे। आसिल से आखिरी मुलाकात खत भी वो उसके फ्लैट के दरवाजे से अंदर डाल आई थी। अभी सुबह के आसार नुमाया नहीं हुए थे। एक पब्लिक बूथ से उसने पाकिस्तान अम्मा को फोन किया कि अगले चंद हफ्ते वो इतनी मसरूफ है कि फोन नहीं कर सकेगी। फुटपाथ पर चलते उसकी नजर जैसे ही पहले शख्स पर पड़ी, उसे रोककर उसने कहा कि क्या उसके पास उसके लिए थोड़ा सा वक्त है। इजाजत मिलने पर उसने उसे बताया कि वो लंदन में अकेली है, नई है, अभी अभी आई है, बेसरो सामान है, उसे सस्ती सी कोई जगह चाहिए रहने के लिए। वो आदमी खड़ा गौर से उसका मसला सुनता रहा और उसे अपने साथ चलने के लिए कहा और एक कैफे तक ले गया कि वहां बैठकर कंप्यूटर पर किराए की जगह तलाश करे। उसने उसे अच्छी तरह समझाया। ज़ैनब ने गौर से सब सुना, उसे याद रखा और चंद घंटे बैठी कंप्यूटर इस्तेमाल करती रही। चंद घंटों बाद ट्रेन में बैठे बैठे ही उसने नाश्ता किया। आसिल रात से जाग ही रहा था। उसने दो बार हिम्मत की कि वो ज़ैनब को फोन करे, लेकिन उसने सोचा अपने फैसले पर कायम रहना चाहिए। शर्मिंदगी का एहसास लिए वो सारी रात जागता रहा। अपने बेडरूम की खिड़की से दिन चढ़ने से पहले उसने ज़ैनब को सड़क पार करते देखा। वो उसी के फ्लैट की बिल्डिंग से निकल रही थी। वो फौरन अपने बेडरूम से बाहर निकला। दरवाजे के पास ही उसे तयशुदा कागज मिला। उसने गहरा सांस लिया। उसे ज़ैनब के अंजाम पर दुख हुआ। खत पढ़कर उसने एक तरफ रखा और सर पर हाथ रखकर काउच पर बैठ गया। मामा का फोन आया। उसने झूठ बोला कि ज़ैनब उसके साथ है। तुम दोनों में कोई लड़ाई हुई है? नहीं, वो गड़बड़ा गया। मैं उसके बेडरूम में गई तो वहां सब कुछ बिखरा हुआ था, हत्ता कि उसकी चीजें खिड़की से फेंकी गई थीं। उसने कल बताया था कि वो तुम्हारे साथ है। रात को वापस क्यों आई? मैं नहीं जानता। क्या हुआ है आसिल? उसके कमरे के आसार किसी अच्छी बात की तरफ इशारा नहीं कर रहे। इस वक्त वो कहाँ है? उसका फोन भी यही है। उसने कहा वो अपनी दोस्त के पास जा रही है।
इस तरह बिना बताए मुझे बता दिया था। उसकी कौन सी दोस्त बन गई यहाँ? इतने दिन वो मेरे साथ रही, उसने तज़किरा तक नहीं किया। तुम दोनों क्या कर रहे हो आसिल? कल तक तो सब ठीक था, आज अचानक? आज सब ठीक नहीं है मामा। क्यों? रात ही रात में क्या हो गया? मामा, मैं उसे तलाक दे रहा हूँ। ये हम दोनों का मसला है, इसे हम दोनों तक ही रहने दें। उन्होंने फोन गुस्से से बंद कर दिया। वो अपने मतलब की बात करने के बाद कम ही बोलता था। आसिल ने सोचा था कि वो अपनी फैमिली को कोई भी कहानी सुना देगा और बता देगा कि दोनों साथ नहीं रहना चाहते। फारिहा के साथ शादी करके वो यूरोप में ही रहना चाहता था। माम जी की वजह से ही पाकिस्तान जाना पड़ता था। अब वो वजह भी गई। उनका एक ऑफिस बरतानिया में था। इतने दिनों से वो उसे ही देख रहा था। ज़ैनब ने खत में लिखा था कि वो अपनी फैमिली को बता दे कि वो अपने किसी दोस्त के साथ चली गई है। आसिल ने दोनों को साथ देख लिया और तलाक देने का सोच लिया, लेकिन आसिल ने ये वजह नहीं बताई। आसिल ने हमेशा वो किया जो उसका जी चाहा। उसने अपनी तर्ज से ही मोहब्बत की थी। फारिहा के गले में बाहें डालकर, उसके साथ घूम फिर कर मौज मस्ती करके। वो उसकी तफसील और जुज़ियात से वाकिफ नहीं था। उसने बुरी तरह से फारिहा को उस वक्त याद किया जब वो उससे दूर चली गई। उसका इंतजार करने वाली उसके लिए इंतजार बन गई। उसे फारिहा के आखिरी अल्फाज हमेशा याद रह गए कि वो हर ठीक काम गलत तरीके से करता है। वो उससे मोहब्बत करता था, लेकिन ठीक तरह से नहीं कर रहा था। आजादी का एक नुकसान ये भी है कि वो हद से तजावुज करती जाती है और फिर हद फैलांग कर आजादी के जुमरे से भी निकल जाती है। आसिल की आजादी भी हद फैलांग गई थी और ज़ैनब के नाम पे आजादी के जुमरे से बाहर निकल गई। वो जुल्म बन गई थी। वो फारिहा के पास आ गया। वो आजकल बहुत खुश रहती थी। उस पर बना केस झूठा साबित हो गया था। उसे हर्जाने के पैसे भी मिले थे। उसकी फैमिली न्यूजीलैंड में रहती थी। क्या तुम रात भर जागते रहे हो? हाँ, उसने इकरार किया। ऐसा पहली बार हुआ होगा तुम्हारी लाइफ में। वो हंसी। हाँ, वजह नहीं पूछोगी? नहीं, मुझे डर लगता है। कैसा डर? यही कि तुम किसी और से मोहब्बत करने लगे हो। फारिहा ने कहकहा लगाया। वो खामोश बैठा रहा। ऐसे मौके पर कहा जाता है, ऐसा सोचना भी नहीं। अगर कोई और है भी तो वो तुम ही हो। वो संजीदगी से उसकी तरफ देखने लगी। वो डर गया। हाँ, ऐसा ही है। तुम इतने सुस्त हो कि मेरे कहे अल्फाज दोहरा भी नहीं सकते। उसने मुंह बनाया।
आने वाले बहुत से हफ़्ते उसने फारिहा के साथ शॉपिंग करके गुजारे। मामा पाकिस्तान जा चुकी थीं। वो आसिल और जैनब दोनों से खफा थीं। जैनब से उनका राब्ता ही खत्म हो गया था। आसिल ने फारिहा से मामा को मिलवाना चाहा, फिर उनका मिजाज देखकर इरादा मुलतवी कर दिया। आसिल वक्त पर उसे डिनर और लंच करवाने लगा, उसे घुमाने लगा, उसकी बताई जगह पर आने लगा, ठीक वक्त पर। तुम रोबोट बन गए हो, फारिहा ने कहा। आखिर तुम सबको चाहिए क्या? उसने चमचा प्लेट में पटका। आसपास वाले उसकी ऊँची आवाज़ पर चौंक गए। फारिहा खामोशी से खाना खाने लगी। वापसी पर उसे उसके अपार्टमेंट छोड़ते वक्त उसने फारिहा से सॉरी कर लिया। फारिहा उसे देख कर रह गई। जैनब का लिखा खत कभी किचन टेबल पर होता, कभी लाउंज के सोफे पर, कभी बेडरूम की साइड टेबल पर। पढ़ना चाहता, फिर रुक जाता। ऐसे ही उसकी नज़र उस सोफे की तरफ़ उठ जाती जहाँ वो बैठी थी। अच्छी थी, उसने खुद से कहा। मुझसे शादी कर ली और चली भी गई। जरूरतमंद गरीब लड़की। उसने रियान को फ़ोन पे बताया। रियान बहुत देर तक खामोश रहा, फिर बोला, सच बताऊँ, मैंने कई बार खुद पर लानत भेजी। जो कुछ उस दिन ऑफ़िस में मैंने तुमसे कहा और तुमने अमल भी कर लिया। उसने तासुब से गहरा सांस लिया। मैं क्या करूँ अब? ये अब मैं तुम्हें नहीं बताऊँगा। अच्छा बुरा कुछ भी नहीं, तुम खुद ही सोचो वो कहाँ चली गई। मालूम नहीं। जो ऑफ़िस में रास्ते भूल जाती थी, इतनी बड़ी दुनिया के रास्ते कैसे याद रखेगी? रियान ने कहा। आसिल ने सुनकर फ़ोन बंद कर दिया। चार महीने गुजर चुके थे। फारिहा न्यूजीलैंड जा चुकी थी। उसे भी जल्दी आने का कह गई थी। आए दिन फ़ोन करती, कब आओगे? वो वादा कर लेता, मगर जा नहीं पाता। वो जैनब से मिलना चाहता था। आखिरी बार उसे एहसास हुआ कि उसके साथ ज्यादती हो गई है। उसने खत में लिखा था कि उसे तलाक दे दे, लेकिन उसके घर न बताए। मेरी अम्मा कहा करती हैं कि अच्छे लोगों के साथ अक्सर बुरा होता है। मुझे तलाक मिली तो उन्हें यकीन हो जाएगा कि अच्छों के साथ बुरा ही होता है। मैं खुद को अच्छा नहीं कह रही, मैं अम्मा की बात कर रही हूँ। बाबा की मौत का सुनकर उन्हें पहला हार्ट अटैक हुआ था। मेरी तलाक का सुनकर दूसरा ज़रूर होगा। वो रोज रात को मेरे लिए दो नफिल शुक्राने के पढ़कर सोती हैं कि मुझे एक ऐसा शौहर मिला जिसने मुझे अपने परों में छुपा लिया। जो लड़की कोने खुदरों में छुप छुप कर रोती थी, वो मुस्कुराने लगी थी। आप हमारे लिए वो पनाह बन गए जिसमें हम सब आ गए। हमें लगा कि हमें किसी ने बिखरने से पहले समेट लिया।
बेघर होने से बचा लिया। आपके दिए पैसों से मैंने बाबा का कर्ज उतार दिया। आपने इतने दिन मुझे अपने निकाह में रखा, अपने घर में मुझे खिलाया, पिलाया, क्या नहीं किया? मैंने आपसे झूठ कहा था कि मैं आपसे मोहब्बत करती हूँ। आपने मेरे खानदान के साथ बहुत सी नेकियाँ की हैं। एक ये भी कीजिएगा कि अभी मेरे खानदान को तलाक का मत बताइएगा। मैं जब थोड़ी मज़बूत हो जाऊँगी तो खुद बता दूँगी। नेकी? क्या उसने वाकई ज़ैनब के खानदान के साथ नेकियाँ की थी? वो तो एहसानात कर रहा था उन पर। उसने करीबी होटलों, फ्लैटों, किराए के घरों में मालूम करना शुरू कर दिया। वो कोई सामान भी लेकर नहीं गई थी। हफ़्ते महीने बन रहे थे और ज़ैनब का पता नहीं चल रहा था। नाचार उसने ज़ैनब के घर फ़ोन किया। उन्हें फर्जी कहानी सुनाई कि उसका फ़ोन गुम हो गया है, वो किसी दूसरे शहर में है और उसे ज़ैनब का नंबर चाहिए। दानिश ने फ़ौरन एक नंबर लिखवा दिया। ये लैंडलाइन नंबर था। आसिल ने फ़ोन किया तो मालूम हुआ कि वो किसी रिहायशी बिल्डिंग के ऑफ़िस का नंबर है। एड्रेस लेकर वो वहाँ आ गया। एड्रेस ब्रेडफोर्ड शहर का था। बिल्डिंग की हालत ज़्यादा अच्छी नहीं थी। यहाँ दूसरे ममालिक से आए पेशावर लोग रहते थे। एक एक कमरे में दस दस। आसिल ने ज़ैनब का नाम बताया तो उसके फ्लैट का नंबर बता दिया गया। काफ़ी देर बाद जब वो बेल देने के बाद ऑफ़िस में आया और ज़ैनब का पूछा तो काउंटर बॉय ने बता दिया कि वो रात को वापस आएगी। वो जरा फासले पर वाकई स्टोर में काम करती है। स्टोर का पूछ कर आसिल वहाँ आ गया। स्टोर ज़्यादा बड़ा नहीं था। आसिल ने जल्द ही उसे ढूंढ लिया। वो एक रैक में चीज़ें रख रही थी। दो और लड़कियाँ उसके साथ थीं। नीली जीन्स और सफ़ेद शर्ट में सर पर सफ़ेद ही कैप थी। गले में वर्कर कार्ड झूल रहा था। उसके अंदाज और चेहरे पर इतनी सख्ती थी जैसे वो इंसान ना हो। वो उसे देखकर पलट आया। स्टोर की पार्किंग में उसका इंतज़ार करने लगा। रात हुई तो वो बाहर निकली। वो गाड़ी से बाहर निकलकर उसके पीछे आया। ज़ैनब की उस पर नज़र पड़ी तो वो तेज तेज चलने लगी। ज़ैनब, मुझे तुमसे बात करनी है। वो उसके साथ साथ चलने लगा। उसने जैसे सुना ही नहीं। आसिल ने उसका बाजू पकड़कर रोकना चाहा। मैं सुन रही हूँ, मुझे हाथ मत लगाओ। उसने झटके से बाजू अलग किया। वो तज़ब्ज़ुब का शिकार था, ऐसे कैसे राह चलते कहते? वो बस स्टॉप पहुँच गई। उसने रोबोट सूरत लिए ज़ैनब को देखा कि ये वही है जो चंद माह पहले उसके सामने बैठी रो रही थी। ज़ैनब, मैंने बहुत बुरा किया। मैंने तुम्हारी आसान ज़िंदगी को मुश्किल बना दिया। तुम वापस अपने घर चली जाओ, उन्हें सब बता दो। इस तरह तुम उन सब के साथ तो रहोगी। वो कह नहीं सका कि यहाँ जॉब ना करे और उसके दिए पैसे इस्तेमाल कर ले।
और मुझे माफ कर दो, प्लीज। ज़ैनब ने पल के पल उसकी तरफ देखा। मैं शर्मिंदा हूँ ज़ैनब। ज़ैनब की बस आ चुकी थी, वो बढ़कर उसमें बैठने लगी। आप यहाँ मुझसे सिर्फ माफी मांगने आए हैं? वो पलटी। उसने सर को हाँ में हरकत दी। चंद सातें वो आसिल को देखती रही, फिर बस में चढ़ गई। उसकी तरफ रुख मोड़कर वो कह गई थी, मैंने आपको माफ किया, दोबारा कोई और सवाल लेकर मत आना। कोई और सवाल? बस की सीट पर बैठकर ज़ैनब ने अपने घूमते सर को थामा। वो बेवकूफ ये समझ रही थी कि वो उसके पास अपनी मोहब्बत का सवाल लेकर आया है। वो तो अपने ज़मीर का सवाल लेकर आया था। उसका ज़मीर ज़ैनब के लिए जाग उठा था, सिर्फ दिल ही मुर्दा था। रात गए आसिल ने कोई और सवाल लेकर ना आना पर सोचा। उसकी समझ में ना आया कि उससे उसका क्या मतलब था। उसने उसके खत को जो यहाँ वहाँ हर जगह उसे नजर आ जाता था जला दिया। चाय बनाते हुए उसे भी आग पर रख दिया। माफी उसने मांग ली थी, बस सब हो गया। ऑफिस में काम बहुत था, इसलिए वो चाह कर भी फारिहा के पास नहीं जा सका। उसने अब कहना ही बंद कर दिया था। रोज उनकी फोन पर बात हो जाती थी। साथ साथ वो अपना सामान पैक कर रहा था कि जैसे ही फारिग होगा अगली फ्लाइट से फारिहा के पास चला जाएगा। फारिहा को ज्वेलरी के नाम पर उसकी दी अंगूठी बहुत पसंद थी, फिर भी उसके लिए ब्रेसलेट ले लिया। वो जो गलतियां कर चुका था उन्हें भुलाकर अपनी जिंदगी शुरू करना चाहता था। जितनी रंगीन पुरासाइश उसकी जिंदगी शुरू हुई थी उतनी ही बेरंग और बेआराम होती जा रही थी। बेतहाशा दौलत और हुस्न के बावजूद वो अपनी गर्लफ्रेंड को खुश नहीं रख सका। वो ढंग से मोहब्बत नहीं कर सका। रिश्ते बना लेता था, निभाना भूल जाता था। डैड ने कई बार उसे फोन करके पूछा कि दोनों के दरमियान क्या चल रहा है, लेकिन वो बात को गोल मोल कर देता। पहले उसे जाकर फारिहा की फैमिली से मिलना था, फिर वहां मामा और पापा को लेकर जाना था और पाकिस्तान जाकर ज़ैनब को तलाक देनी थी। मौका मिलते ही वो न्यूजीलैंड चला गया। फारिहा का खानदान उसी के इंतजार में था। उसका पुरजोश इस्तकबाल किया गया। फारिहा उसे लिए जगह जगह घूमती, उसके साथ फैमिली लंच डिनर किए जा रहे थे। फारिहा उसके साथ बहुत खुश रहती। किसी बात पर बुरा भी मान जाती तो जाहिर न करती। उसका बात बात पर गुस्सा करना खत्म हो चुका था। गुस्सा करती तो खामोश हो जाती। उसका खास ख्याल रखती। लंदन तक तो सब ठीक था। न्यूजीलैंड आकर उसे सोने के लिए नींद की गोली खानी पड़ती। फारिहा नाराज होती कि वो नींद की गोली क्यों इस्तेमाल करता है। वो उसे क्या बताता, उसे खुद नहीं मालूम था।
उस दिन वो फारिहा के साथ वॉक कर रहा था कि एक झुकी कमर वाली बूढ़ी औरत दो शॉपिंग बैग्स लिए दूर से नज़र आई। फारिहा भाग कर गई और उससे बात करके वापस आ गई। मार्था आंटी हैं, गलत सड़क पर आ गई थीं। कॉर्नर पर उनका घर है और इस रोड पर आ गई। भूल जाती हैं। फारिहा बताती रही, उसने सुना ही नहीं। फारिहा के बेडरूम में एक तस्वीर थी, मार्शल की। उसने कहा कि बेशक वो नाराज़ हो, लेकिन शादी के बाद वो इस तस्वीर को अपने साथ ज़रूर लाएगी। ये मत पूछना क्यों? मुझे खुद नहीं मालूम क्यों। उसके खानदान ने बिल्कुल ठीक मुकदमा किया था मुझ पर। मैंने ही उसे मार डाला। यक तरफा मोहब्बत का बोझ वो अकेला उठा ही नहीं सका। उसका नर्वस ब्रेकडाउन हो गया और वो मर गया। जितनी देर तक वो अस्पताल में रहा, मैं दुआ करती रही कि मुझे एक और मौका मिल जाए। वो रवानी में कह गई और फिर चुप करके उसकी तरफ़ देखने लगी। एक मौका? आसिल ने अल्फाज पर गौर किया। अगर तुम्हें वो मौका मिल जाता फारिहा तो तुम क्या करती? मैं उसके साथ होती, उससे मोहब्बत बेशक ना करती, लेकिन उसकी मोहब्बत का कर्ज ज़रूर उतारती और फिर मोहब्बत भी हो ही जाती। जिस दिल में हमारे लिए इतनी बेतहाशा मोहब्बत हो, क्या उस दिल से मोहब्बत नहीं होती? क्या उस दिल पर प्यार नहीं आता? आ जाता है। आ गया था। मार्शल के जाने के बाद उस दिल पर प्यार आ गया था। एक मर चुका था, एक मर रहा था। दो में से एक ने मार दिया था, एक मरने के लिए छोड़ आया था। उसने मेरे आगे अपने दोनों हाथ जोड़ दिए, ऐसे, और उसने कहा कि मैं रह लेती, अगर रह सकती, लेकिन मैं आपके बगैर नहीं रह सकती। मेरा दिल चाहा कि मैं उसके हाथ थाम लूँ, लेकिन मेरे दिमाग में तुम थी, तुम्हें नजरअंदाज कैसे करता? मुझे उसके रोने पर हैरत हुई, वो मुझसे कब इतनी मोहब्बत करने लगी थी? उसने कहा, आपसे न करती तो किससे करती? मैं तुमसे सिर्फ़ एक बार मिलना चाहता हूँ। आसिल ने जैनब को मैसेज किया। फिर उसने सोचा कि वो इस तरह राज़ी नहीं होगी मिलने पर। सिर्फ़ एक आखिरी बार अगला मैसेज किया। कई रातें उसे मैसेज करता रहा, फ़ोन करता रहा। घंटों बाद उसका फ़ोन ऑन भी हो जाता तो उठाया ना जाता। वो जैनब के मैसेजेस को बिना पढ़े ही मिटा दिया करता था। उसे यकीन था कि जैनब भी ऐसा ही कर रही होगी। एक रात उसने उसे एक होटल से बाहर निकलते देखा तो लपक कर उसके पास गया। मेरी बात सुनो जैनब। जैनब के आसाब उसे देखते ही तन गए। सख्ती आँखों में दर आई। वो तेज तेज चलने लगी। आसिल को बहुत बुरा लगा। तेज तेज चलती वो नज़रों से ओझल हो गई। उससे मैं आसिल वापस आ गया। उसने सोचा कि उसकी तरफ़ से मरे या जिए जैनब। चंद हफ़्ते उसे मरने या जीने के लिए छोड़ने के बाद वो फिर उसी होटल के बाहर था जहाँ वो जॉब करती थी। जैनब, उसने उसे आवाज़ दी, मेरी बात सुन लो। आपने मुझे अभी तक तलाक नहीं दी? उल्टा जैनब ने उसे अपनी बात सुना दी। हक्का बक्का वो उसकी तरफ़ देख कर रह गया। तुम्हें तलाक चाहिए मुझसे?
और आप मुझे क्या दे सकते हैं? सवाल जायज़ था। वो लाजवाब होकर पलट आया। ठीक ही कहा जैनब ने, और मैं उसे क्या दे सकता हूँ? मुझे लगाव सा हो गया बार बार उसकी इस इल्तिजा पर कि उसे हासिल चाहिए। मैंने अहद कर रखा था कि मैं हर सूरत तुम्हें अपनाऊँगा, तुम्हें अकेला नहीं छोड़ूँगा, और मैं ये नहीं जान पा रहा कि ये सब मैं एहसास में करना चाहता हूँ या मोहब्बत में। मैंने उसका एहसास किया, ना ही मोहब्बत, फिर भी सब कुछ जान लेने पर उसका एक ही मुतालबा था। मैं होता तो कभी ऐसा मुतालबा न करता। मुझे बहुत देर में ये बातें समझ में आ रही हैं। तुम ठीक कहा करती थी, मैं सिर्फ I Love you ही कहता हूँ, मैं Love करता नहीं हूँ। कैसा इंसान हूँ मैं, हर बार नुकसान होने पर ही सोचता हूँ। फारिहा ने गहरी ठंडी आह की सूरत में रद्द अमल जाहिर किया। बस उसकी आंखें छलकने के करीब थीं। आज वो उसके अपार्टमेंट के बाहर खड़ा था। मैंने फारिहा से शादी नहीं की। उस पर नजर पड़ते ही उसने जैसे उसे खुशखबरी सुनाई। उसने अपनी नजरें बदली और चली गई। हर चीज उंगली के इशारे पर मिल जाने वाले आसिल को उसका ये अंदाज बुरा लगा। उसने गुस्से से कार का दरवाजा बंद किया और फारिहा के पास जाने का सोचा। उसका ख्याल था कि वो मुस्कुरा कर एक दो बार ज़ैनब की तरफ बढ़ेगा तो वो भागकर उसके साथ चलने लगेगी, लेकिन चंद ही दिनों में उसका गुस्सा जाता रहा। वो जिसने सिर्फ एक आखिरी मुलाकात और सिर्फ एक ही बात ज़ैनब से करनी थी, वो फिर उसके घर के बाहर था। आसिल, आप अपना वक्त बर्बाद कर रहे हैं। उसे देखते ही ज़ैनब बोली, तुमने कहा था तुम मुझसे मोहब्बत करती हो। झूठ कहा था, तो साथ ये भी बताना था कि झूठ है। अब बता रही हूँ, अब तुम झूठ बोल रही हो। अभी तो सच बोलना सीखा है। नजरें बदली और बात खत्म। गुस्से के शदीद एहसास को लिए आसिल वहां से आ गया। वो बार बार उसके पास क्यों जा रहा है? क्यों क्यों? मैंने दो लोगों को मोहब्बत करते देखा था फारिहा, और किसी एक को भी खुश नहीं रख सका, ना ही खुद खुश हुआ। मैं तुमसे ही मोहब्बत करता था फारिहा, मेरा यकीन जानो। और ऐसा भी नहीं है कि अब मैं ज़ैनब के लिए पागल हो गया हूँ, लेकिन मेरे लिए उसके पास जो मोहब्बत है उसने मुझे दीवाना जरूर बना देना है। फारिहा ने आखिरी लफ्ज सुन लिया था, मोहब्बत। मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ, लेकिन मैं ज़ैनब का क्या करूं? वो जो बन गई है मेरी ही वजह से बनी है। मैंने उससे कहा कि मुझे माफ कर दे और उसने कर दिया। उसने मुझसे कहा कि कोई और सवाल लेकर ना आना। उसने तुमसे ऐसा इसलिए कहा कि वो चाहती थी कि तुम उसके पास पहला सवाल मोहब्बत का लेकर जाते और तुम माफी मांग आए। आसिल ने चौंक कर फारिहा की तरफ देखा था। ये बात उसने नहीं सोची थी। वो फौरन यूनिवर्सिटी के इम्तिहानात में फेल हो जाता या अपने बिजनेस का दिवालिया कर देता तो अच्छा था, लेकिन एक इंसान उससे क्या चाहता है ये जानना सीख लेता। वो एहसासात को पढ़ना सीख जाता।
ज्यादा खूबसूरत ना होता, लेकिन ज्यादा मोहब्बत करने वाला होता। ज्यादा पैसे वाला ना होता, लेकिन ज्यादा ख्याल रखने वाला जरूर होता। और नहीं तो खुद को भी जान जाता कि उसे क्या चाहिए। उसे ठीक से मालूम ही नहीं था कि जैनब के पास बार बार कौन सी बात करने के लिए जा रहा है। फारिहा के बेडरूम में मार्शल की तस्वीर लगी रही। उसने कहा कि मार्शल का इतना तो हक बनता है ना कि तस्वीर की सूरत ही कहीं दिखाई तो दे, और जैनब का कितना हक बनता है? वो भी उसकी कोई तस्वीर निकाल ले, किसी दीवार से टांग दे, हो गया हक अदा। अकाउंट की रकम बढ़ा दे, तीन चार घर और ले दे, क्या करे? वो उसकी मोहब्बत की कीमत अदा नहीं कर सकता था। कई दिन और शामें वो उसकी तेज चाल के साथ चलते उससे बात करने का ख्वाहां रहा। उसे देखता तो रुक जाने की मिन्नत करता और असल बात चाहकर भी ना कर सकता। मैं तुमसे मोहब्बत करना चाहता हूँ, उसने एकदम उसके करीब जाकर कहा। अचानक। अच्छा, तो इतने महीनों से वो ये कहने के लिए उसके पीछे आ जा रहा था। उस पर भी उसी वक्त इंकशाफ हुआ। ज़ैनब उस पर भी नहीं रुकी। वो हैरत से उसे जाता देखता रहा। उसे लगा ज़ैनब ने उसे धुतकार दिया। वापसी पर फारिहा ने उससे कोई बात नहीं की। वो खतरनाक हद तक खामोश हो गई। ना कोई सवाल, ना मिन्नत। हर चीज के लिए बहुत देर हो चुकी थी। वो फारिहा से कहकर आया था कि वो आएगा, मगर वो तो एक बार फिर सिर्फ ज़ैनब से मिलने जा रहा है। उसकी आंखों में वाज़ेह बेयकीनी थी। उसने फिर भी आसिल से कोई वादा नहीं लिया। उसे ज़ैनब का हर रवैया हैरान कर रहा था। जब हाथ जोड़े वो सवाल कर रही थी, वो जवाब देने के लिए तैयार नहीं था। अब लपक लपक कर वो सवाल कर रहा था तो वो भाग रही थी। बात इतनी मामूली भी नहीं थी। ये वाकया नहीं, ज़ैनब के लिए सानेहा था। निकाह के नाम पर खरीदे जाने वाला थप्पड़ बहुत जोर से उसे लगा था। यकतरफा सौदे की बाज़गश्त उसे भूलती ही नहीं थी। अगर वो उसकी हुई थी तो सिर्फ एक उस जुमले से कि वो उसे अच्छी लगी। इस बार वो बन कर उसके पास गया। गाड़ी में फूल भी रखे थे। वो उसे कहने जा रहा था कि वो उसके साथ घर न चले, लेकिन डिनर तो कर सकती है ना, कभी कभी मिल तो सकती है ना, ये ठीक है। इस तरह वो उससे दोस्ती कर लेगा। वो बिल्डिंग से बाहर निकल रही थी। उसने दूर से ही देख लिया था कि उसके साथ कोई है। वो दौड़कर उसके पास गया। ये कौन है? उसने गुस्सा दबाकर कहा। जब आप फारिहा के साथ थे तो मैंने पूछा था कि वो कौन है। ज़ैनब, उसने उंगली उठाई। अगर तुम मुझे जेलस कर रही हो तो भी ये ठीक नहीं। It's too much now. वो धाड़ा। दोनों के दरमियान खड़ा वो गोरा लड़का हैरत से आसिल की तरफ देखने लगा। चिल्लाए मत, क्योंकि आपके पास ये हक नहीं है। तुम मेरी बीवी हो अभी भी। वो चिल्लाया। चलो मेरे साथ। उसने अनसुनी करके उसका हाथ पकड़ लिया। उस लड़के की तरफ मुंह करके कह दिया कि वो अपनी बीवी को लेकर जा रहा है। ज़ैनब ने हाथ आजाद कराने की लाख कोशिश की, मुंह बिगाड़ा, चिल्लाई, लेकिन उसे गाड़ी में बिठाकर वो अपने साथ ले आया।
उसी घर में जहां से वो निकली थी। लाउंज के सोफे पर गिरकर वो रोने लगी। आसपास नजर आने वाली हर चीज उसने फेंक दी। आसिल ने उसे करने दिया जो वो कर रही थी। उसका रोना उसे समझा रहा था कि उसने कितनी अजियत झेली है। उसका गुस्सा गवाह था कि आसिल ने जबरदस्ती उसे अपनी जिंदगी में से निकाला और अपनी ही मर्जी से खींच कर ले आया। कई बार आसिल ने बढ़कर उसके आंसू साफ करने चाहे, मगर उसने हाथ झटक दिया। हर बार उसकी तरफ गुस्से से देखा। उसने उसे पानी पिलाना चाहा, खाना खिलाना चाहा, लेकिन वो घुटनों में सर दिए बैठी रही। वो एक सोफे पर बैठ गया। जैनब, मुझसे कुछ कहोगी नहीं? अपनी लिखी हुई शायरी? जैनब ने सर उठाकर उसे देखा गुस्से से। वो हंस पड़ा तो जैनब ने उठकर लाउंज की बाकी मांदा चीजें भी फेंकनी शुरू कर दी। आंसू तेजी से बाहर आने लगे। बस, बहुत हो गया। आसिल अपनी जगह से उठा और हाथ बढ़ाकर आंसू साफ करने के बजाय अपने दोनों बाजुओं की गिरफ्त में उसे ले लिया, मजबूती से ना छोड़ने के लिए। मोहब्बत की दो सूरतें हैं जैनब। आसिल ने अपनी गिरफ्त मजबूत की। एक मोहब्बत करना, एक मोहब्बत को कबूल करना। तुम मुझसे मोहब्बत करती हो, ये तुम्हारी सूरत है। मैं तुम्हारी मोहब्बत को कबूल करता हूँ, ये मेरी सूरत है। जल्द ही मैं तुम्हारी सूरत भी अपना लूंगा। मेरे साथ रहो, पास रहो। बुरा हूँ अच्छा हो जाऊंगा, नादान हूँ समझदार हो जाऊंगा, जल्द ही। और जैनब को याद आ गया था, मॉम जी ने कहा था, माफ करना सीख जाओ। जो बीवी माफ करना सीख जाती है बहुत सुखी जिंदगी गुजारती है।
ये नॉवेल तो पहुंचा अपने इख्तिताम तक। अगर नॉवेल अच्छा लगा हो तो इसको Like और शेयर ज़रूर करें और फीडबैक देना हरगिज़ ना भूलें। बहुत जल्द मिलते हैं किसी नए नॉवेल के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।